जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने प्यारे से परिवार रैंकर्स गुरुकुल यूट्यूब चैनल में। तो कैसे हैं आप लोग, बताइए। सर एक्साइज इंस्पेक्टर के बारे में बताइए। बहुत अच्छे। आज किसी पोस्ट के बारे में नहीं बताने वाले हैं। जिस दिन किसी पोस्ट के बारे में बताने वाले होते हैं उस दिन बकायदा थंबनेल में लिखा हुआ होता है, ठीक है। क्योंकि अगर डेली डेली पोस्ट के बारे में ही करने लगे ना तो सिलेबस पूरा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आज किसी पोस्ट का डिस्कशन नहीं होने वाला है। पोस्ट का डिस्कशन हम कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, जैसा होगा आपको थंबनेल के माध्यम से दिख जाएगा कि हाँ आज इस पोस्ट के बारे में हम जो है आपको आगाह करने वाले हैं। बात करते हैं आज के लिए, तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारा Average यानी औसत का क्लास नंबर दो। जैसा कि आपको पता है कि रोज शाम साढ़े आठ बजे, रोज रात साढ़े आठ बजे ये हमारी क्लास चलती है, साठ दिन साठ मैराथन की। आप सभी के यूज डिमांड पे हम लोगों ने साठ दिन साठ मैराथन का जो बैच है वो स्पेशल शुरू किया है यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट में, जिसमें आपको मैं मैथ्स में पूरा कंप्लीट मैथ करा रहा हूं और आपको इंग्लिश में अनिल सर और प्रशांत सर आपको पूरी ग्रामर की नॉलेज और प्रैक्टिस दोनों दे रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए क्लास को डेली अटेंड किया करो। सुबह दस बजे प्रशांत सर की क्लास चल रही होती है साठ दिन साठ मैराथन की, और शाम सात बजे अनिल सर की क्लास चल रही होती है। फिर उसके बाद मेरी क्लास साढ़े आठ बजे चल रही होती है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, देखो साठ दिन साठ मैराथन में मैंने कंपाउंड इंटरेस्ट के सभी सवालों को करवा दिया है और सभी बेहतरीन सवाल, यकीन मानिए सीजीएल के मेन से लेकर आपके प्री तक में सबसे ज्यादा मदद वो सवाल करेंगे। और वो कंसेप्ट जो मैं आपको डेली यूट्यूब पर दे रहा हूँ, ये बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट है दोस्तों। किसी बात का गुमान नहीं है मेरे अंदर कि हाँ मैं ही कंसेप्ट दे रहा हूं और कोई नहीं दे रहा। बस एक बात जो आपसे कहना चाहूंगा वो ये है कि देखो क्या होता है कि यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, पहले की भी वीडियोस होंगी, चार साल पाँच साल पहले की, दो साल पहले की भी, कुछ रिसेंट में वीडियोस होती हैं। लेकिन जो रिसर्च मैंने किया ना वो अभी तक मैंने किसी और चैनल या किसी और वीडियोस में मैंने देखा नहीं है कि कोई आपको सबसे लेटेस्ट पैटर्न पर आपको सबसे ज्यादा बेहतरीन तरीके बताकर आपको प्रैक्टिस करवा रहा हो। आप यकीन ना हो तो काम करना, मेरी क्लास अटेंड करना, और आप जहां भी पढ़ते हो आप वो क्लास जरूर देखना, आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि असल में मैं जो करवा रहा हूँ साठ दिन साठ मैराथन में वो क्या हो रहा है, ठीक है। तो हम डेली नए सवालों को सीख रहे हैं जो हमारे पेपर में पूछे गए हैं। इसीलिए क्यों नए सवालों को सीख रहे हैं, मैं भी तो चाहूं तो पुराने सवालों को पढ़ा सकता हूं, लेकिन बस रीजन यही है क्योंकि मुझे पता है कि इस बार अगर मैं इंस्पेक्टर बन रहा हूं और मैं उस तरीके के नंबर लेकर आ रहा हूं, मेरे नंबर आए हैं, तो मैं भी सोचूंगा कि आपको भी एक इंस्पेक्टर पद बनाया जाए। बहुत सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन अलग अलग जगह पर हुआ है, क्यों? क्योंकि वो सबसे लेटेस्ट पैटर्न पर पढ़ रहे हैं। बहुत ऐसे स्टूडेंट होंगे जो दो साल तीन साल से तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन उनके तैयारी में कुछ ज्यादा असर नहीं दिख रहा है, नंबर में बढ़ोत नहीं दिख रही है। कारण यह है क्योंकि वही पुराने पैटर्न पर प्रैक्टिस है। अगर नया सवाल थोड़ा सा दे दिया जाए बच्चा उलझ के रह जाता है। तो कारण आप लोग इस बात को समझो, आपको नए सवालों पर प्रैक्टिस करना है दोस्त, और उसके स्मार्ट अप्रोच लेने हैं। चाहे आप किसी किताब से करते हो, किसी भी टीचर के वीडियो से करते हो, बस हमेशा याद रखो दो चीजें होनी चाहिए। एक तो कंटेंट आपका रेलिवेंट हो, उल्टा सीधा ना पढ़ो, कैट जेट फैट फलाना का ना पढ़ो, सिर्फ SSC का पढ़ो, बैंकिंग का पढ़ो, जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसकी पढ़ो। और दूसरा ये हो जाए कि अपडेटेड हो, पुराने सवाल भी ना हो, तो ज्यादा आपको फायदा मिलने वाला है।
आज की क्लास में इसी तरीके से Average के हम दो बहुत ही बेहतरीन टॉपिक देखेंगे और वो टॉपिक में मैं आपको सबसे बेस्ट अप्रोच बताऊंगा। सवाल डेढ़ पन्ने का हो सकता है लेकिन आंसर सिर्फ एक लाइन का होगा, ये आपको फायदा मिलने वाला है। तो इसीलिए एक काम करो, तुरंत से जितने भी मेरे प्यारे भाई बहन हैं यहाँ पे, जैसे हो गए निधि हो गए, हिमांशु हो गया, ठीक है, आलोक हो गए, सभी के सभी भाई क्या करो, वीडियो को तुरंत यहाँ पर शेयर कर दो अपने व्हाट्सएप पे, अपने ये पे, क्योंकि जब क्लास शुरू हो जाएगी ना और बीच बीच में मैं आपको सीधा ट्रिक्स बताऊंगा तो बच्चों को समझ में नहीं आएगा, अरे क्या हो गया, कहाँ से हो गया। इसलिए मैं कहता हूँ सेशन के शुरुआत में ही सेशन को शेयर कर दिया करो, ठीक, समझ में आ रहा है बात। और यकीन मानो जो भी बंदा, जो भी स्टूडेंट मेरे साथ साठ दिनों तक ये लगातार मेरी सीरीज को देख रहा है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वो देख रहा है, तो जिस तरीके से 30 दिन 30 मैराथन से सभी बच्चों का फायदा हुआ, 16 दिन 16 मैराथन से सभी का फायदा हुआ, उसी तरीके से 60 दिन 60 मैराथन आपके जीवन में एक नया बदलाव लेकर आने वाला है। आपके स्कोर को 10 नंबर से लेकर 50 नंबर तक लेकर आपका स्कोर चला जाएगा, ये बात की गारंटी मैं आपको देता हूं, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पीछे के दो सेशंस हो गए हैं, इसके अलावा बीच बीच में आपको मोटिवेट करने के लिए मैं अलग अलग पोस्ट के बारे में ही बता रहा हूं। जैसे मिनिस्ट्री ऑफ एक्स्ट्रा डबल ए के बारे में मैंने आपको बताया है, डबल ए के बाद जो है आपको मैंने सीबीआई के बारे में बताया, सीबीआई के बाद मैंने इनकम टैक्स इंस्पेक्टर कैसे बनते हैं वो बताया है, और आगे भी जैसे एक आधा बढ़िया बढ़िया पोस्ट है वो भी हम आपको बताते रहेंगे, ठीक। तो शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। अब देखो क्या होता है, आप इस बात को समझो। जैसे हमारा दो पॉइंट हो गया, पहला हो गया, देखो Average में क्या होता है कि बहुत सारे मुद्दे होते हैं, एलिगेशन का भी कंसेप्ट लगता है, रिप्लेसमेंट है, इंक्लूजन है, एक्सक्लूजन है, पचास कैटेगरीज हैं जो मैंने बनाई हुई है। ये कैटेगरी को आपको डेप्थ में समझना पड़ेगा। जो बातें मैं कह रहा हूं ना, सिर्फ लिखने से नहीं होता, मात्र दो second, mother of all concept, बाप ऑफ ऑल कंसेप्ट लिखने से नहीं होता, उसको समझना पड़ता है, उसको जानना पड़ता है, फील करना पड़ता है, उस पर अपनी पकड़ बनानी पड़ती है, और उसको हम तब पकड़ बना सकेंगे जब उस कंसेप्ट को हम डेप्थ तक समझेंगे। उदाहरण के तौर पे आपको अगर किसी भी चैप्टर को पढ़ना है, ठीक, और उसमें सबसे बेहतर स्कोर करना है, तो आप उसकी कैटेगरी बना लीजिए। कैटेगरी बनाने से क्या फायदा होगा, आपके फॉर्मूले, आपके ट्रिक्स, आपके अप्रोच फिक्स हो जाएंगे, ठीक है, कि हाँ भाई ऐसे सवालों में मुझे यही अप्रोच लगाना है। अगर कंपाउंड इंटरेस्ट का ये टाइप है तो यही अप्रोच लगेगा, Average का ये टाइप है तो यही अप्रोच लगेगा। उससे गलती करने की उम्र कम हो जाएगी, ठीक है, उससे सवाल में उलझने की जो क्षमता है वो कम हो जाएगी। आपके माइंड में कैटेगरी आया और आप उस तरीके से सवालों को बनाए और आपका आंसर सेकंडों में आ जाएगा। अगला जब तक सवाल पढ़ रहा है तब तक आप आंसर दे पाओगे। समझ में आ रहा है? ठीक है, तो चलो आ जाओ। उसी तरीके से मैं अगर आपको यहां पर बताऊं तो रिप्लेसमेंट के बारे में हम कहते हैं। अब रिप्लेसमेंट समझो क्या होता है। औसत में आज आपको दो बेहतरीन कंसेप्ट हम आपको बताएंगे। सबसे पहले होगा रिप्लेसमेंट और दूसरा होगा हमारा इंक्लूजन। ये रिप्लेसमेंट क्या है? बच्चा बोलेगा सर रिप्लेसमेंट का मतलब तो हम हिंदी में पढ़े थे, दल बदल होता है, किसी के जगह पर किसी को बदल दिया गया। तो सर क्या इसी से कुछ संबंधित बातें होने वाली हैं क्या, आज इसी के संबंधित कुछ क्लास करने वाले हैं? तो हाँ भाई बिल्कुल। जैसे मानो मैंने आपको कहा कि इस कमरे में चार लोग हैं, मैं हूं, अनिल सर हैं, सुनील सर, अनिल सर हैं, आपको प्रशांत सर हो गए, विक्रमजीत सर हो गए।
इसमें से कोई एक भी बंदा चला जाता है और उसके जगह पर कोई दूसरा बंदा आता है तो क्या होता है कि पहले हमारा कुछ और औसत हुआ करता था, उसके आने के बाद कुछ और औसत हो जाएगा। तो एग्जामिनर आपसे यही दो तीन सवाल पूछता है, जो गया था उसकी उम्र कितनी थी, जो आया उसके जगह पर उम्र कितनी है। इसको थोड़ा सा हाई लेवल बनाने के लिए ऐसा भी कहा जाएगा कि जैसे मानो एक स्कूल में 50 लोग हैं, 20 लोग निकल के चले जाते हैं, उसके जगह पे कुछ नए 20 लोग आते हैं और उसके बाद औसत इतने से बढ़ जाता है, इतने से घट जाता है, तो बताओ जो आए थे उनका औसत कितना था। हमेशा ऐसा सवाल, मैंने प्री के ऐसे सवाल देखे हैं, मेंस में भी देखा है ऐसे सवाल और बच्चों को छोड़ते हुए भी देखा है, लेकिन जो अप्रोच आपको अभी सिखाने वाले हैं उससे आपका बहुत ज्यादा फायदा होगा। पहले तो हम आपको बताएंगे कि इसका बेसिक कंसेप्ट क्या होता है, फिर उसके बाद हम आपको बताएंगे इसका स्मार्ट अप्रोच। जैसे आप इस सवाल को देखिए, सवाल में कहा गया यहां पर कि आठ जहाज कर्मी का औसत वजन डेढ़ किलोग्राम बढ़ जाता है। सवाल को पढ़िएगा अच्छे से, डेढ़ किलोग्राम बढ़ जाता है जब एक जहाज कर्मी जिसका वजन 60 किलोग्राम है को एक नए व्यक्ति से प्रतिस्थापित करता है तो नए व्यक्ति का औसत वजन ज्ञात करें। 100% सवाल ऐसा ही पूछा जाता है कि भैया देखो बात ऐसा है कि किसी व्यक्ति को तुम अपने ग्रुप से बाहर कर दिए और उसके जगह पे किसी और को तुम लेकर आ गए। जैसे आप किसी और को उसके जगह पर लेकर आओगे या तो आपका औसत बढ़ेगा नहीं तो आपका औसत घटेगा। उदाहरण के तौर पे मान लीजिए कुछ लोग मिलकर किसी कंपनी की स्थापना करते हैं, पार्टनरशिप करते हैं, कोई बंदा उसमें से निकल के चला जाता है, उसके जगह पे किसी को लेकर आते हैं। अगर आ रहा जो व्यक्ति है उसके पास पैसे ज्यादा हैं तो वो आपके औसत को बढ़ा देगा, और अगर उसके पास पैसे कम है तो आपके औसत को घटा देगा। तो यही पूछा जाता है कि जो व्यक्ति आ रहा है उसका औसत वजन जो होगा वो कितना किलो होगा। अब इस सवाल को देखोगे तो एक लाइन में किया जा सकता है, एक लाइन में सिंपल आंसर मारोगे कितना टिक होगा, 60 आ गया और 12 हो गया, 72 आंसर आएगा। देखो एक सेकंड में मैंने सवाल को सॉल्व कर दिया, सिर्फ 72। आपके सामने मैंने सवाल पढ़ा, 60 है, 8 का डेढ़ गुना हो गया 12, 60 12 72 आ गया आंसर। बस सवाल को पढ़ना है और आंसर टिक करना है। लेकिन मैं कैसे 72 एक सेकंड में लेके आया, अब वो आपको सीखना है। मैं तो लेकर आ सकता हूं, लेकिन आप कैसे लेकर आओगे वो आप सीखोगे। तो सबसे पहले इसके बारे में समझते हैं बेसिक तरीके से, जब आप किताबों में देखते हो, और फिर उसके बाद मेरा स्मार्ट अप्रोच आप देखना, जो सिर्फ आज की वीडियो में ही आपको ऐसा खतरनाक ट्रिक मिलेगा। तो अगर हम बात करें यहां पर, तो पहले कितने लोग थे, तो पहले 8 लोग थे। एक व्यक्ति को बाहर निकाला गया, जैसे मानो ऐसे कर करके 8 लोग थे, एक को बाहर निकाला गया और वापस उसके स्थान पे नए व्यक्ति को लेकर आया गया। आने के चलते क्या हो गया, तो बोलोगे सर हर किसी पे औसत वजन 1.5 का हो गया, बढ़ गया, ठीक है। जो गया था उसका वजन कितना था, 60 था, तो नए वाले का वजन कितना होगा। अब देखो जाहिर सी बात है, यहां पर समझना मेरी बात को कि जब कोई नया बंदा ग्रुप में आएगा तो हर किसी पर डेढ़ डेढ़ किलो, जैसे मानो मैंने यहां पर 3 लोगों का उदाहरण दिया कि यहां पर 3 लोग हैं और इसके स्थान पर भी तीन लोग आ जाते हैं। पहले हर किसी के पास तीन तीन रुपए था, अब हर किसी के पास चार चार रुपए हो गया है। मानो एक बंदा यहाँ से गया और उसके स्थान पर एक बंदा आया, तो जब ये व्यक्ति जाएगा ना तो ये तीन रुपए लेकर जाएगा, ठीक। और अगला व्यक्ति जब आएगा तो वो क्या करेगा, वो बोलेगा कि तीन इसके पास था, तीन इसके पास था, तो वो कम से कम अपने लिए तो तीन लेकर ही आएगा। और हर किसी के औसत को एक एक से बढ़ाना है तो एक इसके लिए, एक इसके लिए, एक इसके लिए, यानी वो कितना लेकर आएगा, तो छह लेकर आएगा। अब इसी चीज को हम बहुत शॉर्ट ट्रिक से कर सकते हैं। ये सभी बेसिक वेसिक हटाओ, समय बर्बाद करने का होता है। आपको सीधा मैं एक गोल्डन फॉर्मूला देता हूं, ये मेरा गोल्डन फॉर्मूला है जो आपको हमेशा लिखना है, आपको कहीं नहीं मिलेगा, इस बात को ध्यान रखो, ठीक है। सिर्फ मेरी क्लास में मिलेगा आपको ये गोल्डन फॉर्मूला, क्योंकि इस पे मैंने रिसर्च किया हुआ है। और गोल्डन फॉर्मूला में आपको क्या लिखना है, गोल्डन फॉर्मूला में आपको हमेशा ये लिखना है कि नया वाला मेंबर बराबर, हमेशा ध्यान रखना, न्यू मेंबर बराबर, हमेशा न्यू मेंबर बराबर ओल्ड मेंबर या ओल्ड Average, आप ऐसे कह लो ओल्ड मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर, आप कह सकते हो कि फाइनल मेंबर कितने थे। मेरी बात को समझना बड़े ध्यान से, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर, यही है पूरा का पूरा कंसेप्ट कि नया वाला मेंबर जो आएगा उसका औसत वजन बराबर होगा पुराने वाले के प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर, ठीक, प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। जैसे अगर आप नए वाले मेंबर की बात करोगे तो पुराना वाला जो गया उसका वजन कितना है, तो सवाल में पढ़ो 60 है, तो यहां पर ओल्ड के जगह पर 60 लिख दो। इंक्रीज या डिक्रीज, इंक्रीज या डिक्रीज का मतलब औसत हमारा कितने से बढ़ गया या घट गया, तो औसत हमारा डेढ़ किलो से बढ़ गया है। कितने से बढ़ गया, डेढ़ किलो से। डेढ़ किलो को हम लिखते हैं यहां पर तीन बटे दो, ठीक। और फाइनल मेंबर का मतलब होता है कि हमें यह फर्क नहीं पड़ता कि शुरू में दस लोग थे या यह फर्क नहीं पड़ता बाद में पचास थे, हमें यह पड़ता है अंतिम में कितने लोग थे। तो शुरू में भी आठ लोग थे, एक व्यक्ति छोड़कर चला गया, उसके जगह पर एक और व्यक्ति आ गया, यानी हमारे पास फाइनली जो कितने लोग हैं वो आठ लोग हैं। दो से काटेंगे चार बार में, चार इंटू तीन बारह, बारह जमा साठ कितना हो जाएगा बहत्तर। एक लाइन में आंसर टिक करो, बहत्तर आपका option number D, D for Devsena is the correct answer है। बच्चे पूछ रहे हैं सर पीडीएफ कहां मिलती है? टेलीग्राम पर मिलती है दोस्त, पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ही बना है और टेलीग्राम पर ही मिलती है। हमेशा ध्यान रखें नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस जितने का बढ़त या घटत है इनटू इंक्रीज या डिक्रीज। ये एक ऐसा जहरीला कंसेप्ट है अपने आप में जो आगे चलकर अलग अलग तरह के सवालों में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेगा। फॉर्मूला एक है लेकिन इससे सवाल जो बनेंगे वो हमेशा आपको अलग अलग तरह के सवाल को बना सकते हो। डिक्रीज होगा तो माइनस करेंगे, इंक्रीज होगा तो प्लस करेंगे। हर तरह के सवाल को आपको बनवा रहा हूं मैं, देखते चलो। जैसे यहां पे सवाल को देखो, बोला गया एक कक्षा में 50 विद्यार्थी है, एक विद्यार्थी जिसका वजन 50 किलोग्राम है चला जाता है, ठीक, और एक नया विद्यार्थी आता है जिससे कक्षा का औसत वजन डेढ़ किलोग्राम सॉरी आधा किलोग्राम बढ़ जाता है। नए विद्यार्थी का औसत वजन पता करो। गारंटी बता रहा हूं दोस्त, आप यहां पर देख लो, इतना मजा आएगा ना आपको।
जो सवाल अभी तक आपको समझ में नहीं आ रहे थे अब आप उसका आंसर सेकंडों में दोगे, ये मेरा दावा है आपसे। आप बोलोगे सर नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज, अगर इंक्रीज है तो प्लस, डिक्रीज है तो माइनस, ठीक है, इंक्रीज या decrease into final member into FM. तो बोलोगे सर नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला जो गया है छोड़कर उसका वजन कितना था, तो बोलोगे सर 50 किलो था। उसके बाद एक व्यक्ति के जाने के बाद जो नया वाला आया उसके कारण बढ़त कितने की हुई, कितने का इंक्रीज हुआ, तो बोलोगे सर आधा किलो, ठीक है, हाफ केजी। तो इंक्रीज के स्थान पर कितना रखोगे, हाफ रखोगे। और फाइनल मेंबर का मतलब लास्ट में कितने लोग थे, तो बताओ 50 स्टूडेंट किसी क्लास में थे, एक गया और उसके स्थान पर एक आ गया, यानी आज भी हमारे पास कितने लोग हैं मित्र, तो आज भी हमारे पास 50 लोग हैं, 50 लोग हैं दोस्तों, दो से काटो यहां पर 25 बार में, 50 जमा 25 कितना आ गया, 75 किलो। बताओ इससे आसान कुछ हो सकता है क्या, बताओ इससे आसान कुछ हो सकता है? सभी के आंसर आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में, क्या बात है, खतरनाक भाई साहब। नवनीता दास, आलोक कुमार, आनंद शर्मा, बहुत अच्छे अभि सिंह। वीडियो को लाइक और शेयर हर जगह पे कर दो। कुछ ऐसे दोस्त यार होंगे आपके जो बेचारे दो साल से औसत पढ़ तो रहे हैं, दिमाग में गया नहीं होगा, आज औसत के सवालों को वो सेकंडों में उड़ाने वाले हैं, और वो तभी हो पाएगा जब आप वीडियो को हर जगह पे शेयर करोगे, हर जगह पे कर दो। किसी का भी टेलीग्राम ग्रुप हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ज्ञान की बात हो रही है, प्रमोशन हो नहीं रहा है, फायदा हमारा नहीं बच्चों का होने वाला है, तो इसीलिए हर जगह पर वीडियो को शेयर कर दीजिए। अब ये सवाल देखिए, बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही उम्दा लेवल का सवाल है आपका। ये क्या कहा गया है सवाल में, कहा गया भैया 10 टीचर हैं किसी स्कूल में, एक स्कूल में 10 शिक्षकों में से एक शिक्षक सेवानिवृत्त हो जाते हैं, रिटायरमेंट होती है, होता है कि नहीं होता है, तो बिल्कुल होता है, और उसके स्थान पर एक नया 25 वर्षीय शिक्षक सेवा ग्रहण कर लेता है। परिणाम स्वरूप शिक्षकों की औसत आयु 3 वर्ष कम हो जाती है। सेवानिवृत्त, यहां पर देखो औसत आयु कम हुई है, ठीक है, तो सेवानिवृत्त शिक्षक की आयु कितनी होगी? सवाल में देखिएगा कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, पढ़िएगा अच्छे से कि out of 10 teachers of a school one teacher retire and in place of him a new teacher who is 25 years old join. As a result average age of the teacher reduces by 3 years, age of the retired teacher is. आप क्या बोलेंगे? बोलेंगे सर आपने एक ही तो कंसेप्ट दिया है, अब उसको भी अगर हम भूल जाएं तो बताओ हम तो सबसे बड़े नालायक हैं। नहीं भूलेंगे, हम बोलेंगे सर नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज, ठीक है, और इनटू कितना हो जाएगा तो फाइनल मेंबर हो जाएगा। सवाल में यहां पर कैच ये है कि नए वाले मेंबर की वैल्यू दी है, पुराने वाले की नहीं दी है। नए वाले की वैल्यू दी है, नया वाला बोला है कि एक नया टीचर जिसका औसत कितना है 25 साल है, यानी नए वाले के स्थान पर कितना रखेंगे 25 साल, पुराने वाले का नहीं दिया तो वो रखेंगे। अब इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, तो बोलोगे सर रिड्यूस हो रहा है, कितने से, 3 सालों से। सर 3 सालों से रिड्यूस हो रहा है, मतलब यहां पर क्या करेंगे माइनस तीन लिखेंगे इनटू फाइनल मेंबर। टीचर कितने थे 10, एक निकल के चला गया, एक उसके स्थान पे आ गया, यानी यहां पर कितने लिखेंगे तो लिखेंगे ओ।
यानी यहां पर बोलेंगे सर 25 और वहां है माइनस तीस, वो यहां पर आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस तीस, तो ओ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो बोलोगे सर ओ की वैल्यू हमारी आ गई पचपन, यानी पुराना वाला जो व्यक्ति है उसका औसत कितना है पचपन किलो। क्या बात है, आज तो एक भी आंसर गलत नहीं आ रहे, किसी के भी नहीं मर रहा, किसी के भी गलत आंसर नहीं आ रहे हैं। क्या बात है, जबरदस्त भाई साहब, बहुत अच्छे। चलो ये बताओ आंसर, चलो ये बताओ, मजा आ रहा है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बचपन आंसर बता दो। चलो कहा गया है कि sir average age of eight men is increased by three year when two of the men whose age thirty and thirty-four are replaced by two person, what is the average age of two new person? देख लो भैया, सवाल को पढ़ लो, बड़ा मजेदार सवाल है। कहा गया है कि आठ लोग हैं और हर किसी का औसत तीन सालों से बढ़ जाता है। आठ लोग हैं आपके कम्युनिटी में, मानो आठ लोगों का ग्रुप है और हर किसी का औसत वजन आठ आठ किलो से बढ़ जा रहा है। देखो यहाँ पर तीन तीन सालों से बढ़ जा रहा है। कब? जब एक भाई हमारे तीस के और दूसरे भाई हमारे चौंतीस के ग्रुप को छोड़ के चले जाते हैं और उनके स्थान पे कोई और व्यक्ति आता है, तो कहा जाता है ये जो दो लोग नए आए थे ना, इनका औसत बता दो कितना होगा। बड़ा प्यारा सवाल है, आंसर बताओ, चलो आंसर बताओ। क्या बात है, क्या बात है, आज तो आंसर एकदम पहले से आ रहा है, हैं? क्या बात है, बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत अच्छे। देखो क्या बोलोगे, बोलोगे सर देखिए बात ऐसा है, नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज, ठीक है, और इनटू कितना हो जाएगा तो फाइनल मेंबर। अब बताओ यहाँ पर जो नए वाले मेंबर होंगे, नए वाले में कितने लोग होंगे, तो बोलोगे सर नए वाले में दो लोग होंगे, नए वाले में दो लोग होंगे। और ओल्ड में कौन कौन छोड़कर गया है, तो हमें ओल्ड के स्थान पर वो लिखना होता है जो हमें छोड़कर जाते हैं। जैसे छोड़कर यहाँ पर तीस गया है और यहाँ पर चौंतीस गया है, तो तीस जमा चौंतीस दोनों को लिख दो, तो तीस जमा चौंतीस कितना हो गया, तो चौंसठ हो गया। इनके जाने के बाद औसत हमारा बढ़ गया है कि घट गया है, तो बोलोगे सर औसत हमारा इंक्रीज हो गया, कितने से हो गया, तीन सालों से। तो यहाँ पर इंक्रीज के स्थान पर कितना लिखेंगे, तीन लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर पहले कितने लोग थे, आठ, दो लोग चले गए, उनके स्थान पे दो लोग आ गए, यानी आज भी आठ ही लोग हैं ना, तो आठ भी लोग हैं, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, आठ लिखोगे। तो बोलोगे सर दो लोगों का जो नया वाला का टोटल सम आएगा चौसठ और चौबीस यानी अट्ठासी आएगा, यानी दोनों का अगर सम हमारा अट्ठासी है तो औसत जो आएगा वो अट्ठासी बटे दो, यानी औसत कितना आएगा, चौवालीस आएगा। सवाल में पूछा गया उनका औसत कितना होगा, ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। अभी कहते हैं सब आठ घंटे वाली वीडियो का कमाल है, क्या बात है, क्या बात है, हैं? <laughs> चलो आ जाओ। अच्छा है, अगर आपने आठ घंटे की मेरी औसत की वीडियो देखी है उसके बाद तो आपको ये क्लास और जरूर देखना चाहिए, इसीलिए आपको देखना चाहिए। बहुतों को लगेगा अरे सर की तो आठ घंटे की एवरेज की वीडियो देख ली, फिर ये क्यों देखें। महामूर्ख हो, किसी भी चीज का जितना बार प्रैक्टिस करते हो ना, वो आप उसको उतना ही अपने लिए पक्का बना लेते हो।
अगर आपने वहां वीडियो देखा है तभी तो यहां आंसर तेजी में कर पा रहे हो, यानी आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए हैं, और कंसेप्ट क्लियर हो गए हैं तभी आंसर तेजी में आ रहा है, तो बहुत अच्छी बात है, गुड, कीप इट अप, ठीक है। चलो आ जाओ, सवाल को देखो। सेम तरीके से कहा गया है कि आठ लोगों का औसत वजन दो सालों से बढ़ जाता है। जब 21 साल और 23 साल के दो लोगों को हम रिप्लेस कर देते हैं दो नए लोगों से, तो बोला गया वही दो नए लोगों का आंसर कितना होगा बताओ। सेकंडों सेकंडों में बिना पेन उठाए बता दोगे, बताओ जल्दी से। बोलोगे सर देखिए बात ऐसा है, ठीक है, कि 21 और 23 कितना हो गया तो 44 हो गया, ठीक है, और 8 इंटू दो कितना हो गया 16 हो गया, 44 और 16 कितने हो गए तो बोलोगे 60, 60 का सर आधा कर दो, यहाँ पे 30 आंसर आ जाएगा, बिना पेन उठाए सेकंडों सेकंडों में आंसर मारोगे 30। कहने से सवाल सेकंडों में नहीं होते, सवाल सेकंडों में करके दिखाना पड़ता है, लाना पड़ता है, तरीके ढूंढने पड़ते हैं, इसलिए यहां पर समझो। तो नया वाला मेंबर बराबर ओल्ड मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू क्या बोलोगे, फाइनल मेंबर बोलोगे सर। नए में कितने लोग हैं, अगर दो लोग हैं तो दो लिख लेना, यहाँ पे तीन होंगे तीन लिख लेना। पुराने वाले जो छोड़कर गए वो कितने गए सर, तो एक इक्कीस साल का बंदा चला गया, एक तेईस साल का चला गया, यानी ये दोनों का जोड़ कितने का है, तो बोलोगे 21 और 23 का जोड़ हमारा हो गया 44, यानी जो छोड़कर गए वो 44 हो गए। प्लस उनके जाने के बाद औसत क्या हुआ, बढ़ गया कि घट गया बोलो। तो थोड़ा मुस्कुराकर बोलोगे कि सर दो से बढ़ गया है, यानी इंक्रीज कितने का हुआ है, दो का। फाइनल मेंबर की बात जब आती है तो हम यहां पर यह कहते हैं कि फाइनली कितने लोग थे उसमें, तो बोलोगे सर आठ लोग थे, दो चले गए दो आ गए, यानी आज भी आठ ही लोग हैं, ठीक। तो बोलोगे सर दो नए मेंबर्स की वैल्यू जो है वो कितनी है, तो 44 और 16 कितना हो गया यहाँ पे, तो बोलोगे 60 हो गया, ठीक। यानी यहाँ पर दो नए लोगों की जो वैल्यू आई है वो 60 आई है, तो प्रत्येक इंसान की वैल्यू कितनी होगी, साठ बटे दो यानी 30 हो जाएगा। और इसी को हमने कहा था कि आप बिना पेन उठाए कर सकते हैं, इसलिए इसका आंसर डी फॉर दिल मांगे more is the correct answer हो जाएगा, डी फॉर देवसेना हो जाएगा, ठीक है, डी फॉर डीआईजी हो जाएगा भाई, ठीक है। चलो आ जाओ, डी फॉर दंगल, किससे दंगल है, अपने बेरोजगारी से दंगल है, अपनी बुरी किस्मत से दंगल है। अब तो दंगल होगा रे भैया, ठीक है, बहुत लंबा चलेगा तेरा मेरा दंगल है। <laughs> आ जाओ अगला सवाल देखो, बहुत ही प्यारा सवाल है ये भी। सवाल को देखो, बहुत बार पेपर में पूछा गया है, कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें नहीं पूछा गया हो। ये सवाल सीजीएल में आया है, सीएचएसएल में आया है, सीपीओ में आया है, एमटीएस में भी आया है और सीजीएल के मेंस में भी आया है। इतने जगह पर अगर ये सवाल आया तो थोड़ा तो इसको इज्जत दे दे, ठीक है। सवाल में क्या बोला है देखो, बोला गया एक ग्यारह प्लेयर्स का औसत वजन दो महीने से बढ़ जाता है। जब दो नए लोग, एक अट्ठारह का और एक बीस का रिप्लेस कर देते हो दो नए लोगों से, दो व्यक्तियों को भगा देते हो, एक अठारह वाले को और एक बीस वाले को, बोलते हो चल निकल यहां से, तेरी जरूरत नहीं है, और उसके स्थान पे दो नए लोगों को लेकर आ जाते हो, तो बोला जाता है जो नए वाले लोग हैं ना उनका औसत कितना होगा बता दो।
ठीक, अब बच्चा लोग महीना में कंफ्यूज हो जाता है। अरे काहे महीना में कंफ्यूज हो रहे हो ये बताओ पहले। हम महीना में कंफ्यूज होना सिखाए हैं, सवाल को बनाना सिखाते हैं, कंफ्यूज होना नहीं। आप सीखो यहाँ सवाल में। बोलोगे सर देखिए इतना आसान सवाल है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ग्यारह प्लेयर्स का औसत वजन दो महीने से बढ़ जाता है, तो हम यहां पर सीधा सा बोलेंगे कि दो नए प्लेयर्स का जो औसत वजन होगा वो बराबर होगा पुराने वाले के प्लस इंक्रीज या डिक्रीज। हमेशा मेरे दिए गए फॉर्मूला को ध्यान में रखेंगे, इंक्रीज या डिक्रीज। तो यहां पर जो गया है उसका वजन कितना है, तो 18 और 20 है, यानी कितना हो गया, तो बोलोगे सर अड़तीस हो गया। प्लस इंक्रीज कितने का है सर, तो दो दो महीने से है, कितने का है, तो दो दो। ये अड़तीस याद रखना साल है, ये अड़तीस साल है, तो यहां पर अड़तीस को वाई लिख दो कि थर्टी एट ईयर हो गया, नहीं तो पता चलेगी इसको लपेट दिया आपने। और यहां पर दो महीने हो गए, और दो महीने से कितने लोग हैं, फाइनल मेंबर कितने हैं, तो ग्यारह है, तो ग्यारह लिख दिया। तो बोलोगे सर दो नए लोगों का जो औसत आएगा वो कितना आएगा, तो अड़तीस साल ग्यारह के दो गुना बाईस महीने, अड़तीस साल बाईस, ग्यारह इंटू दो बाईस महीने आ जाएगा, अड़तीस साल बाईस महीने। ये दो लोगों का हमारा क्या है, वजन है। अगर हम एक व्यक्ति की बात करें तो दो से भाग करना पड़ेगा, अड़तीस का आधा उन्नीस हो जाएगा, बाईस का आधा इतना हो जाएगा। ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, यानी नए वाले की वैल्यू उन्नीस साल ग्यारह महीने आएगा। ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो करेक्ट आंसर होगा। क्या बात है। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए हाइट जरूरी है क्या? कोई हाइट की जरूरत नहीं है। अब देखो एमटीएस में सात अगस्त दो हज़ार उन्नीस को पूछा गया है, एमटीएस में सात अगस्त दो हज़ार उन्नीस को पूछा गया है। कुछ प्रीवियस ईयर भी लगा लो ताकि कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पर पहुंच जाए। सवाल को देखो, बोला गया है कि बीस लोगों का औसत तीस साल है, एक व्यक्ति पचास साल का ग्रुप को छोड़ के चला जाता है और उसके जगह पर एक महिला आ जाती है ग्रुप में, और इसके कारण औसत हमारा एक साल से घट जाता है। बताओ महिला की उम्र कितनी है? आंसर सभी से आना चाहिए, सभी का आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। रजाई से थोड़ा सा उंगली अपना बाहर निकाल लो और आंसर जो है यहां पर दे दो, जल्दी से बता दो, ठीक है। आंसर दे दो जल्दी से। दस सेकंड का भी सवाल नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको टाइमर लगा के दे रहा हूं, दस सेकंड में मुझे हल करके बताओ। बस आंसर देने के लिए जो है ना उंगलियों को कमेंट बॉक्स तक लेकर जाओ और आंसर बताओ। आप आंसर नहीं बताओगे तो कौन बताएगा बताओ, पड़ोसी थोड़ी बताएगा। जिस सवाल का आप यहां आंसर दे देते हो ना, आपके माइंड में फिक्स हो जाता है, अरे आंसर वहां पर दिया था, मतलब इसका आंसर यही होगा, ये फिक्स हो जाता है दोस्त, प्रैक्टिकल है, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए, वीडियो को हर जगह पे शेयर करिए, हर जगह पे शेयर करिए वीडियो को, जहां तक है वहां तक वीडियो को शेयर करिए, हर जगह पे वीडियो को शेयर करिए भाई। बिल्कुल महाकाल का नाम लेके वीडियो को शेयर करिए, हर जगह पे शेयर कर दीजिए जल्दी से।
शेयर करिए तभी अगला सवाल बढ़ाएंगे हम आगे। क्या लिखा गया बताइए। बोला गया सर 20 लोगों का औसत वजन 30 साल है, एक व्यक्ति 50 साल का ग्रुप को छोड़ देता है, उसके जगह पे एक महिला आती है और औसत हमारा एक साल से कम हो जाता है। क्या बोलेंगे? साफ तौर पे सर नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस कितना, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। हमेशा इस लाइन को याद रखना है, ये दिया गया मूल मंत्र है सफलता का, ये सफलता का मूल मंत्र है। नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। अब मुझे यहां पर बताओ कितने साल का व्यक्ति छोड़ रहा है, तो 50 साल का, यानी पुराने वाला यानी ओल्ड की वैल्यू कितनी है, तो 50 है। उसके छोड़ने के बाद औसत बढ़ता है कि घटता है, तो बोलोगे घट जाएगा, कितने से, एक से, यानी माइनस वन। और कितने लोग हैं, तो बोलोगे सर 20 लोग हैं। ठीक है, कितने लोग हैं यहां पर, तो 20 लोग हैं। एक 50 साल का व्यक्ति जो है यहां पर, कितने लोग हो गए फिर भाई, 20 लोग हो गए, तो 50 में से 20 हो गया तो कितना आंसर आ गया, 30 आंसर आ गया। 30 हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, बात खत्म। नया वाला मेंबर बराबर इतना आंसर आ जाएगा, 30 is the correct answer, option number B for Baahubali. ठीक है, सेकेंडों में आंसर आ गया कि सर नया वाला मेंबर बराबर पुराना जो छोड़कर गया उसका औसत कितना है, 50 है। ठीक, और उसके बाद उसके जगह पर एक महिला ग्रुप को ज्वाइन कर लेती है जिसके कारण औसत एक से कम हो जाता है, माइनस वन की कमी। कितने लोगों पर, 20 पर, 50 में से 20 का कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा। एक लाइन में आंसर आ गया, बात खत्म हो गया। चलिए बहुत अच्छे, जोड़िए जल्दी से लोगों को हमारे साथ। हर जगह पर वीडियो को लाइक और share, like share, like share चलते रहना चाहिए। अब भी हजार प्लस नहीं पहुंचे हैं और जब तक आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर नहीं करेंगे तब तक अच्छे सवाल नहीं आएंगे। ठीक, जैसे एक सवाल है आपका, ये सीजीएल मेंस का सवाल है, देखते रहो। सवाल में आपसे कहा गया कि 40 बच्चों का औसत वजन कितना है, 16 साल है। एक 17 साल का स्टूडेंट को रिप्लेस कर देते हो किसी और स्टूडेंट से और औसत आपका 15.875 बन जाता है। बताओ नए वाले लड़के का औसत वजन कितना होगा। अब यहां पर एक सवाल को देखो, इस सवाल में कहीं पर भी ऐसा नहीं कहा गया है कि औसत आपका बढ़ रहा है कि औसत आपका घट रहा है, कहीं पर भी नहीं कहा गया, कहीं पर भी नहीं कि औसत आपका कितने से बढ़ जाएगा या औसत आपका कितने से घट जाएगा। लेकिन फिर भी आप इस सवाल को कैसे करोगे, आप समझो। आपको हमेशा इस बात को ध्यान रखना है कि नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या फिर डिक्रीज इनटू कितना हो जाएगा, तो इनटू हो जाएगा हमारा फाइनल मेंबर के। ये हमेशा लाइन याद रहेगा। तो बोलोगे सर नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला व्यक्ति जो छोड़कर गया वो कितना गया, 17 साल का था, तो यहां पर 17 साल हम लिख देंगे। अब हमें पता करना है कि इंक्रीज हुआ है कि डिक्रीज हुआ है और कितने का हुआ है। तो बोलेंगे सर पहले औसत कितने सालों का था, 16 सालों का। अब औसत हमारा कितना हो गया, पंद्रह दशमलव पंद्रह दशमलव आठ सात पांच हो गया, ठीक है। यानी आप खुद देखो यहां पर तो आपका औसत कम हो गया है कि ज्यादा हो गया है, तो आप बोलेंगे सर हमारा औसत कम हो गया है। हमारा पहले औसत इतना हुआ करता था, एक व्यक्ति के रिप्लेस हो जाने के कारण हमारा औसत इतना हो गया। जैसे अगर मानो 16 से 17 हो जाता तो बोलते सर एक बढ़ गया, 16 से 18 हो जाता बोलते दो बढ़ गया, 16 से 14 हो गया इसका मतलब दो कम हो गया। यहां पर हमसे ये कहा गया है कि इतने से हमारा औसत इतना हो गया, यानी कमी आई है। तो कितने की कमी आई है, तो 16 में से हम 15.875 को घटा देंगे। जब यहां पर इसमें से घटाएंगे 15.875 को तो हमारा आएगा 0.125, यानी यहां पर डिक्रीज हुआ है तो माइनस का साइन 0.125, और फाइनल मेंबर का मतलब जितने लोग थे, कितने बच्चे थे, 40 थे, तो 40 टिक कर दोगे। तो बोलोगे सर 17 माइनस, आप 125 को किसके साथ गुना करो, 40 के साथ गुना करो, और दशमलव हटा के नीचे कितना लेकर आओगे, हजार लेकर आओगे, हजार लेकर आ जाओ। जीरो से हमारा जीरो खत्म हो जाएगा, 25 से 5 बार में, 25 से 4 बार में, 4 से 4 खत्म, कितना आएगा 5, यानी 17 में से 5 चला जाएगा, तो आंसर कितना आएगा, आंसर हमारा 12 आ जाएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा दोस्त यहाँ पर 12 साल, ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट आंसर होगा। बहुत अच्छे, हर हर महादेव भाई, बिल्कुल है। <laughs> चलो आ जाओ। तो देखो पहला टाइप हम बहुत खूबसूरत तरीके से कंप्लीट करते हैं। पहले टाइप में आपको क्या पढ़ाया, पहले टाइप में हमने आपको ये पढ़ाया, और आपने क्या पढ़ा वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने ये पढ़ा कि अगर हम किसी व्यक्ति को किसी के साथ रिप्लेस कर दें तो हमारे औसत पे प्रभाव क्या पड़ेगा। अब जो आप टाइप पढ़ने वाले हैं वो ये पढ़ने वाले हैं इंक्लूजन। इंक्लूजन हमारा फेवरेट टाइप हो जाता है, मैंने खुद इसको क्रिएट किया है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि जैसे मानो इस कमरे में चार लोग थे और एक व्यक्ति को और बुला देते हैं, तो या तो उसके आने के कारण औसत हमारा बढ़ जाएगा या उसके आने के कारण औसत घट जाएगा। यानी इसको कहते हैं कंसेप्ट ऑफ इंक्लूजन। ठीक, फिर आगे चलकर आपको पढ़ा देंगे, तीन इंपॉर्टेंट होता है, रिप्लेसमेंट होता है, इंक्लूजन होता है, एक्सक्लूजन होता है। तो रिप्लेसमेंट का मतलब होता है दल बदल, जैसे नेता लोग दल बदल कर देते हैं ना, तो पार्टी में क्या होता है कि एमएलओ की संख्या बढ़ जाती है, घट जाती है, तो वो रिप्लेसमेंट हो गया। दूसरा हो गया इंक्लूजन, कि पूरे के पूरे बीजेपी वाले शामिल हो गए कांग्रेस में, क्योंकि यहाँ पर माहौल जो है वो उल्टा है, कांग्रेस और सपा वाले बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। ठीक है, तो इसको कहते हैं इंक्लूजन। इंक्लूजन का मतलब कि यदि अपने साथ हम कुछ लोगों को सम्मिलित कर लें, अपने साथ हम कुछ लोगों को सम्मिलित कर लें, तो उससे हमारा औसत कितने से बढ़ जाएगा, कितने से घट जाएगा। ठीक, और अगर हमारा औसत बढ़ता है घटता है, तो जिन लोगों के कारण बढ़ता है या घटता है उनका औसत वजन कितना होगा। बहुत खूबसूरत तरीके से सवालों के माध्यम से समझेंगे। याद रखना, मैं हमेशा वही चीजें या वही अप्रोच आपको देता हूं जो समझने के लिए काफी आसान होता है और एक ऐसे फॉर्मूले पर पूरा का पूरा Average का सवाल बन जाए, तो वही फॉर्मूला मैं आपको हमेशा देने की कोशिश करता हूं। यानी जो फॉर्मूला आप यहां पर लगा रहे थे वही फॉर्मूले से आप इस वाले कैटेगरी के भी क्वेश्चंस को बना पाएंगे। जैसे सबसे पहले आपके सामने एक प्रीवियस ईयर का सवाल रखते हैं।
ठीक है, और प्रीवियस ईयर में कहा गया आपसे देखिए कि तेरह संख्याओं का औसत बयालीस है, ठीक है, average of thirteen numbers is forty two. If a fourteenth number is included, यदि एक चौदहवा व्यक्ति हमारे साथ शामिल हो जाता है, एक नया नंबर शामिल हो जाता है, तो हमारा औसत बयालीस से बढ़कर कितना हो जाता है, चौवालीस हो जाता है। बताओ फोर्टीन्थ वाले नंबर की वैल्यू कितनी है, फोर्टीन्थ वाले नंबर की वैल्यू कितनी है। यानी बोलोगे सर देखिए बात ऐसी है, नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू क्या हो जाएगा, तो इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। यही पढ़ा था तो बोलोगे हाँ सर यही पढ़ा था। बस आप यहां पर पहले आपके पास कितने लोग थे दोस्तों, आप बोलोगे सर तेरह लोग थे, ठीक है, एक व्यक्ति हमारे साथ शामिल हो गया, ठीक है, और अब हमारे पास कुल मिलाकर चौदह लोग हो गए, और उसके शामिल होने के बाद पहले औसत बयालीस था, अब औसत चौवालीस हो गया, यानी जाहिर सी बात औसत बढ़ गया है। कितने से बढ़ गया है, दो से। तो बोलेंगे हमेशा नया वाला मेंबर बराबर पुराना औसत, यहां ओल्ड का मतलब हो गया पुराना औसत कितना था, ओल्ड Average कितना था, तो ओल्ड Average कितना था, तो बोलेंगे सर ओल्ड Average हमारा यहां पर बयालीस था, ठीक। इंक्रीज कितने का हो गया, तो बयालीस से चौवालीस का हो गया, यानी इंक्रीज हो गया हमारे दो का। और एफएम का मतलब होता है फाइनल मेंबर, एफएम का मतलब होता है मेरे दोस्त फाइनल मेंबर। फाइनल मेंबर मैं हमेशा यहां पर क्यों लिखता हूं, फाइनल मेंबर इसीलिए लिखता हूं क्योंकि क्या होता है कि ये फाइनल मेंबर शब्द इंक्लूजन में भी काम आता है, रिप्लेसमेंट में भी काम आता है और एक्सक्लूजन में भी काम आता है। हमें हमेशा ये देखना होता है कि आखिर में मेरे पास कितने लोग बचे हैं। हो सकता है शुरू में मेरे पास दस लोग थे, दो छोड़कर चले जाए, यानी आखिर में सिर्फ आठ ही लोग बचे ना। हो सकता है शुरू में मेरे पास दस लोग थे, दो नए आ जाए, यानी आखिर में मेरे पास बारह लोग बचेंगे। यानी हमेशा फाइनल मेंबर देखना होता है। आप यहां पर देखो कि तेरह संख्या थी, एक नई संख्या आ गई, यानी अब टोटल कितनी संख्या हो गई है, तो 14 संख्याएं हो गई हैं। तो यहां फाइनल नंबर कितना हो गया, तो 14 हो गया है। तो 14 का दो गुना 28 और 28 में 42 को जोड़ दोगे तो कितना आएगा, 70। आप बताओ कि क्या आपने कहीं पर भी इतना शॉर्ट में सॉल्यूशन देखा है, बताओ। आप किसी भी किताब में, दुनिया के किसी भी किताब में एक लाइन में आंसर नहीं ला सकते हो, ये मैं आपको बता रहा हूं, आपने देखा ही नहीं होगा, लेकिन आप यहां देख रहे हो और सीख रहे हो सर। और यही तो मुझे सिखाना है आपको, यही तो मुझे सिखाना है कि ये वही एमटीएस का सवाल है जो औसत में बच्चों को रुला देता था, जिसकी हाई कितनी ज्यादा थी। अरे यार औसत के सवाल टफ आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, बच्चे परेशान हैं, ठीक है, एमटीएस में खतरनाक पूछा गया, और उन सवालों को देखो आप सेकंडों में उड़ा रहे हो। बस आपके माइंड में पिक्चर फिट हो गया, पिक्चर फिट हो गया सर, कैटेगरी फिट कर ली आपने। और कैटेगरी क्या फिट कर ली, नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस जितने का बढ़त है डिक्रीज है इनटू फाइनल मेंबर। अगला वाला सवाल देखिए, सीजीएल 6 मार्च 2020 आफ्टरनून में सबसे लेटेस्ट पैटर्न पर यह क्वेश्चन है और इसको भी आप एक लाइन में बता पाएंगे, बताइए जल्दी से। सवाल पढ़िए, 24 छात्रों ने दान देने के लिए एक धनराशि एकत्रित किया, औसत योगदान पचास रुपए था, बाद में उनके शिक्षक ने भी कुछ राशि का योगदान कर दिया, अब योगदान छप्पन हो गया, बताओ शिक्षक का योगदान कितना है। एक लाइन में आंसर बता दो दोस्त, मजा आ जाएगा, यकीन मानो आंसर दे दिया अगर एक लाइन में तो आपको ही मजा आ जाएगा, वाह मजा आ गया, क्या कंसेप्ट सीखा है। जल्दी से एक लाइन में आंसर चाहिए सभी से, सभी का आंसर मैं देख रहा हूं कमेंट बॉक्स में, जल्दी बताओ। सीधा पेपर में यही सवाल उठ के आ रहा है, यहां से इस बात को जान लो। क्या बोलोगे? बोलोगे सर देखिए बात ऐसी है, नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला औसत, नया वाला औसत बराबर पुराना वाला औसत प्लस इंक्रीज या डिक्रीज, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। हमेशा इस बात को ध्यान रखना है, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। सवाल में कहा गया है जो नया वाला व्यक्ति है, नया कौन है? टीचर है, यानी टीचर का जो कंट्रीब्यूशन होगा पुराना औसत, पुराना औसत कितना था तो Average कंट्रीब्यूशन 50 था, यानी पुराना ओ के स्थान पर कितना रखेंगे तो 50 रखेंगे, ठीक है। प्लस टीचर के आने के बाद औसत बढ़ गया है कि घट गया है, तो बोलोगे सर 50 से औसत 56 हो गया है, 50 से औसत 56 हो गया, यानी 6 की बढ़त हो गई है, तो इंक्रीज के स्थान पर कितना लिखोगे? 6 लिखोगे। और फाइनल मेंबर, पहले स्टूडेंट कितने थे दोस्तों? 24। अब टीचर के आ जाने के बाद कितने लोग हो गए उस कमरे में, तो बोलोगे सर 24 स्टूडेंट थे, एक टीचर था, यानी 25 हो जाएगा। तो 25 का 6 गुना 150 जमा 50, यानी बोलोगे सर 200 आंसर आ जाएगा। यानी टीचर कितना रुपया कंट्रीब्यूट करेंगी, तो चूंकि वो टीचर हैं, स्टूडेंट तो है नहीं, यानी उनका फर्ज बनता है कि वो ज्यादा कंट्रीब्यूशन करे और वो 200 रुपया कंट्रीब्यूशन करेंगे। वाह मेरे मुन्ना वाह, क्या बात है, आंसर आ गया। आ जाओ अगला सवाल देखो जरा, एक और बेहतरीन सवाल वापस से। ये सवाल है आपके सीजीएल 2020 में पूछा गया है, चूंकि इसके ऊपर टैग नहीं डला है, लेकिन अभी तीन महीने पहले जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया। सीजीएल 2020 सबसे लेटेस्ट पैटर्न पर सबसे लेटेस्ट सवाल बताइए। कहा गया यहां पर कि 34 स्टूडेंट का जो औसत है वो 42 किलो है, ठीक है। उसके बाद अगर हम टीचर के वजन को भी शामिल कर दें तो औसत हमारा 400 ग्राम से बढ़ जाएगा। बताओ टीचर का वजन कितना था, एक लाइन में आंसर बता देना जरा। टीचर का वजन कितना था बता दो जरा, एक लाइन में आंसर चाहिए सभी से। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहो ना भाई मेरे। अब बताओ आपको मैं क्या पढ़ाऊं कि आप मेरी वीडियो को लाइक भी करोगे और शेयर भी करोगे, बताओ अब और मैं क्या करूं ये बताओ पहले। बोलो तो यहां पर आते हैं भरतनाट्यम भी करना शुरू करते हैं। <laughs> यार ज्ञान की चीजें हैं, अच्छी चीजें हर जगह शेयर होनी चाहिए, ये तो फ्री में चल रहा है। अगर ये होता कि आप इसको कुछ देख रहे हो, पे कर रहे हो, ऐसा तो है नहीं, फ्री में है तो हर जगह पर शेयर करो। बहुत मेहनत होती है भाई, रात रात भर जगकर पीपीटी बन रहा होता है, तब आपके सामने ये डिजिटल बोर्ड पे आता है। रूम का खर्चा है, एसी है, सब कुछ है, सबका कुछ ना कुछ खर्चा होता है, लेकिन आप सभी के लिए जो है सेशन फ्री होता है, बढ़िया कंटेंट मिलता है आपको, तो एटलीस्ट इसको शेयर तो करो। जो एक रियल प्रमोशन होता है ना वो स्टूडेंट ही करता है। कोई भी चैनल है, कोई भी टीचर है, वो बच्चों की वजह से ही होता है। इस बात को हमेशा ध्यान रखना। मैं अपने हमेशा इस लाइफ में उसूल मानता हूं कि मैं आज जो कुछ भी हूं, मैं आज जो कुछ भी हूं वो बस अपने प्यारे बच्चों की वजह से हूं, अपने प्यारे दोस्तों की वजह से हूं। लोग कहते हैं ना मेरी मेहनत का नतीजा था, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। हमेशा आपके पीछे सपोर्ट करने वाला कोई ना कोई होना चाहिए। आज ये परिवार है ना जो हमारा दो लाख का, इसने मुझे सपोर्ट किया है और ये मेरा दिल से परिवार है, और इसी परिवार से एक हक से आदमी कहता है शेयर करो, ठीक है।
चलो आ जाओ। तो सवाल में क्या बोलोगे? बोलोगे सर देखो बात ऐसी है, नया वाला यानी टीचर का जो वजन होगा बराबर पुराना कितना है, तो बोलोगे सर चौंतीस स्टूडेंट का औसत वजन बयालीस किलो है, यानी पुराने वाले का वैल्यू कितना है तो बयालीस है। उसके बाद औसत बढ़ गया है कि घट गया है, तो बोलोगे सर औसत हमारा बढ़ गया है, चार सौ ग्राम से बढ़ गया है। चार सौ ग्राम को किलो में कितना लिखते हैं, तो बोलोगे जीरो पॉइंट फोर लिखते हैं। और फाइनल मेंबर कितना होगा, तो क्लास में चौंतीस स्टूडेंट थे और हमारा एक टीचर आ गए, यानी फाइनल लोग कितने हो गए तो पैंतीस हो गए। पैंतीस को जीरो दशमलव चार के साथ गुना करोगे तो पैंतीस का सत्तर एक सौ चालीस, यहां पर देखो पैंतीस को चार के साथ गुना करो एक सौ चालीस आएगा, और उसको दस के साथ भाग करो जीरो कट जाएगा यानी चौदह आएगा। तो बयालीस प्लस चौदह आंसर कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। Fifty six is the correct answer. क्या आ जाएगा, fifty six is the correct answer, option number D for Devsena. बहुत शानदार भाई, बहुत शानदार, बहुत शानदार, क्या बात है। यहां पर चौबीस नहीं होगा, हिंदी वाले करेक्ट कर लो, चौबीस के जगह पर यहां चौंतीस होगा, चौबीस के जगह पर यहां चौंतीस होगा हिंदी वाले। आ जाओ यहाँ पे। अगला सवाल देखो सीजीएल मेंस का है। मैंने दावा किया था ना कि सवाल को मैं शुरू करूंगा एमटीएस के लेवल से, फिर लेकर चलूंगा सीजीएल के प्री तक, और उसके बाद आपको ले जाकर छोड़ूंगा कहां पे, सीजीएल मेंस में, कि आपको पता चल सके कि जो कंसेप्ट हम सीख रहे हैं वो कंसेप्ट पे सवाल सीजीएल के प्री में भी आ रहा है, एमटीएस में भी आ रहा है, मेंस में भी आ रहा है। और कंसेप्ट सीखा तो बस एक, फॉर्मूला सीखा तो बस एक, और सवाल को बना दिया हर लेवल का। इसलिए मैं हमेशा से कहता हूं, बच्चा कहता है ना सर एमटीएस की तैयारी करनी है, बताइए कोई स्पेशल चैनल है, कोई स्पेशल बुक है, कोई स्पेशल कोर्स है। सीजीएल वाला पूछता है सीजीएल की तैयारी करनी है, कोई स्पेशल वीडियो है। मेरे भाई ऐसा कुछ नहीं होता, बस एक बार मैथ पढ़ना होता है, उसके बाद आप किसी भी एग्जाम को निकाल सकते हो। आप चाहो सीडीएस निकाल सकते हो, चाहो सीजीएल निकाल सकते हो, सीपीओ निकाल सकते हो, एमटीएस, बस एक बार ढंग की तैयारी करनी होती है। मैंने अपने लाइफ में खुद मैंने सीडीएस को तीन बार निकाला है, कंबाइंड डिफेंस सर्विस, जिसमें आईएमए, ओटीए और आपका एयरफोर्स होता है, ठीक है, इन सभी पेपर्स को मैंने तीन बार निकाला है। उसके बाद मैंने सीजीएल खुद दो बार निकाला है, सीएचएसएल दो बार निकाला है। दो हज़ार अठारह में हमने अपनी ज्वाइनिंग छोड़ी है। सीएचएसएल में अगर आप देखेंगे, सर्च करेंगे अठारह के रिजल्ट में आदित्य रंजन आ जाएगा, वो हमने छोड़ दिया है ज्वाइनिंग, क्योंकि हमें ज्वाइनिंग लेनी ही नहीं थी, ठीक है। जब तैयारी करते थे तब पेपर दिया था। तो ये चीजें तब हो पाती हैं, आप कोई भी एग्जाम में बैठेंगे ना, आपका पेपर निकल जाएगा, वो तभी पॉसिबल है जब आपके अंदर थोड़ा सा जो है एक तरीके से संपूर्ण नॉलेज हो चीजों को लेकर। तुक्की बातों को ध्यान ना रखें, छोटी छोटी बातों को ध्यान ना रखें, पढ़ाई पर फोकस करें, अपने पूरे सिलेबस को कंप्लीट करें, तो आपका सिलेक्शन तय है। अब सवाल में देखिए तो कहा गया अठारह संख्याओं का औसत साढ़े सैंतीस है, छह संख्या जिनका औसत x है उनको ऐड कर देते हैं। तो बोला गया है बताओ यहां पर औसत कितने से बढ़ जाता है, तो एक से बढ़ जाता है, x की वैल्यू क्या है। सीजीएल मेंस का सवाल।
अठारह संख्याओं का औसत कितना है तो साढ़े सैंतीस है। छह संख्याएं जिनका औसत वजन जो है एक्स है उनको ऐड कर दिया गया है, तो सभी का औसत कितने से बढ़ जाता है, एक से बढ़ जाता है। अब यहां पर बताओ कि x की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी। यानी हमेशा हम यहां पर बात करते हैं कि नया वाला मेंबर बराबर पुराना वाला मेंबर प्लस इंक्रीज या फिर डिक्रीज और इनटू क्या कहते हैं, फाइनल मेंबर हम कहते हैं। कहते हैं कि नहीं कहते हैं? तो बोलोगे हाँ सर, बात खत्म। यहाँ पे अट्ठारह लोगों का औसत कितना है तो बोलोगे सर अट्ठारह लोगों का औसत साढ़े सैंतीस है, ठीक है। छह नंबर्स को हमने बुलाया है जिनका Average कितना है तो x है, जिनका Average कितना है तो x है, और उनको हमने ऐड कर दिया है इनके साथ, तो सभी का औसत कितने से बढ़ गया है, एक से बढ़ गया है। आप मुझे बताओ यहाँ पे पुराना वाला औसत कितना है तो बोलोगे सर पुराना वाला औसत साढ़े सैंतीस है, यानी पुराने वाले के जगह पर कितना लिखोगे तो साढ़े सैंतीस लिखोगे। फिर उसके बाद बोलोगे इंक्रीज है कि डिक्रीज है तो बोलोगे एक की बढ़त है, यानी क्या लिखोगे, वन लिखोगे। फाइनल मेंबर की बात कर ले, पहले 18 नंबर थे और उसके बाद 6 नंबर और ऐड कर दिए गए, यानी यहां पर कितना हो जाएगा तो यहां पर फाइनल मेंबर 24 करोगे, ठीक है, कितना करोगे तो 24 करोगे। अब यहीं पर सवाल में गेम बदल जाता है। एक बच्चा सोचता है कि ये हमारा आंसर हो जाएगा सीधा का सीधा, लेकिन बबुआ तुम्हारा आंसर यहाँ पर ये नहीं है। आप इस बात को समझिए कि आपकी बढ़त एक पर हुई है और कितने लोगों पर, 24 लोगों पे, लेकिन हमें यहाँ पर छह संख्याओं का औसत x दिया गया है। अगर हमें यहाँ पर पता करना है एक संख्या का कितना है तो हमें इसको चार से भाग करना पड़ेगा, छह से छह से भाग करना पड़ेगा, छह से चार बार में कटेगा, साढ़े सैंतीस में चार जोड़ दोगे साढ़े इकतालीस हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नए वाले की वैल्यू कितनी होगी, 41.5, ऑप्शन नंबर बी फॉर बाहुबली। अब 99% बच्चे को यहां पर यह डाउट आएगा कि सर आपने यहां पर छह से भाग क्यों किया। आप तो हमेशा से यह सिखाते हो कि पुराने वाले का औसत में यहां पर कितने का इंक्रीज या डिक्रीज है उसको लिखते हैं, फाइनल मेंबर को लिखते हैं, और यहां पर छह को लिखते हैं और छह से हम पूरे में भाग लगाते हैं। बेशक मैंने आपको ये बात सिखाया है, बेशक मैंने आपको ये बात सिखाया है कि आपको यहां पर छह लिखना होता है, लेकिन आप इस बात को समझना, वो हमने तब सिखाया है जब यहां पर औसत ना देकर इंडिविजुअल वैल्यू दी गई हो। आप देखो तो ये साढ़े सैंतीस ऑलरेडी औसत है और औसत में औसत को जोड़ा जाता है, औसत में औसत को जोड़ा जाता है, इस बात को ध्यान रखो। तो साढ़े सैंतीस तो ऑलरेडी पहले से औसत है, ठीक है। अब ये इतने का इंक्रीज हुआ है तो छह लोगों में बांट दो ताकि औसतन पता चल जाए कि प्रत्येक व्यक्ति पर कितने का बढ़त है। तो बोला सर साढ़े सैंतीस तो हमारा बढ़त हो गया और यहां पर हर व्यक्ति पे एक एक किलो बढ़ गया है, तो 24 लोगों पर 24 किलो बढ़ गया होगा, और ये बढ़े हुए वजन को छह लोगों में बांट दीजिए, यानी हर व्यक्ति पर चार बढ़ गया, तो साढ़े सैंतीस पहले का वजन था, चार अब बढ़ गया है, यानी आंसर कितना आएगा 41.5। क्या किसी को कोई डाउट है बताओ जल्दी से।
41.5 is the correct answer. बिल्कुल बहुत शानदार उपेंद्र पटेल, आपने कहा सर 24 का इंक्रीज है और ये 24 का इंक्रीज 6 लोगों पर है, यानी प्रत्येक व्यक्ति पर वो इंक्रीज 4 का है। तो ये पुराना औसत था, उसमें 4 जोड़ देंगे तो नया वाला औसत आ जाएगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं फॉर्मूला एक ही है, नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। 24 का बढ़त है 6 लोगों पर, एक वक्त कितना होगा 4 का। एक और आ जाओ एमटीएस का सवाल, सेम तरीके से आंसर दे दो। क्रिस्टल क्लियर, बहुत शानदार भाई, क्रिस्टल क्लियर है, बहुत शानदार। देखो इस सवाल का एक और मेथड भी है, अगर आप इस सवाल को ऐसे नहीं करना चाहते हो, मेंस का सवाल है, तो अगर आप इस सवाल को ऐसे नहीं करना चाहते हो तो आप ऐसे समझो, जैसे मानो आपको ऐसे नहीं करना है तो आपको कल मैंने एक और टाइप टू बताया था, अगर आपको ध्यान होगा तो, ठीक है। दो टाइप मैंने बताए थे, एक मैंने बताया था टाइप वन और दूसरा बताया था मैंने आपको टाइप टू, जहां पर मैंने आपको कहा था कि डेटा लिखेंगे यहां पर और उसके बाद क्या लिखेंगे, डेटा के बाद आप Average लिखेंगे। सवाल में आपको कहा गया है, बात को समझिएगा, कि 18 संख्याओं का औसत कितना है, तो बोलेंगे सर 18 संख्याओं का औसत हमारा साढ़े सैंतीस है। कितना है तो साढ़े सैंतीस है। छह संख्याएं जिनका औसत x है वो हमारे साथ जुड़ जाती हैं, और 18 संख्या ये हो गई, 6 संख्या ये हो गई, यानी कुल मिलाकर 24 संख्या, और सभी 24 संख्याओं का औसतन वजन एक से बढ़ जाता है, यानी औसत अगर साढ़े सैंतीस है तो ये कितना हो जाता है, साढ़े अड़तीस हो जाता है। आप इस सवाल को समझने को ऐसे भी समझ सकते हैं। दोबारा से समझ लो मेरी बात को। मैंने आपसे ये कहा 18 लोगों का औसत इतना है, 6 लोगों का औसत इतना है, और पूरे के पूरे 24 लोगों का औसत जो है वो इससे एक ज्यादा है। ये x की वैल्यू बताओ। आप इसको इस तरीके से भी लिखकर समझ सकते हो, ठीक। तो आप क्या बोलोगे, कल की क्लास में मैंने क्या पढ़ाया था, मैंने कहा था कि दो स्टेप में करते हैं। पहले ये देखो, ये ऑलरेडी आपका औसत हो गया, तो आप बोलोगे हाँ सर ये हमारा औसत हो गया। इससे इसकी कंपैरिजन करिए, तुलना करिए, कितने की कमी है, तो बोलेंगे सर एक की कमी है। एक की कमी कितने लोगों पर, 18 पर, यानी ये बंदा यहां से एक कम है 18 लोगों पर, यानी यहां आ जाएगा माइनस अट्ठारह। और तराजू का मतलब क्या होता है, बैलेंस करना चीजों को लेकर। अगर एक तरफ माइनस है तो दूसरे तरफ प्लस आएगा। इधर अगर माइनस अठारह है तो यहां पर कितना आएगा, तो बोलोगे सर प्लस अठारह आएगा। तो मैंने कहा था डेविएशन को ध्यान रखो, माइनस अठारह है तो प्लस अठारह, ये अठारह कितने लोगों पर, तो ये अठारह छह लोगों पर, तो इसको छह से भाग कर दो, तो बोलोगे सर प्रत्येक व्यक्ति पर तीन की बढ़त हो गई, यानी हमारा x का जो वैल्यू आएगा, जो भी यहां पर माना था साढ़े अड़तीस, उसमें क्या कर दो, तीन को जोड़ दो, तो साढ़े अड़तीस में तीन को जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, साढ़े इकतालीस आ जाएगा, 41.5। यानी आप इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हो। एक ये तरीका जो मैंने कल आपको पढ़ाया था कि 18 लोगों का औसत इतना है, 6 लोगों का इतना है, टोटल का इतना। ऐसे सवाल सीख लो, पेपर में आते हैं।
थोड़ा सा हो सकता है ना बच्चों को टफ लगे, थोड़ा सा मुश्किल हो जाए समझने में, बट मैं हमेशा से आपको क्या बात बोलता हूं कि अगर कोई चीज समझने में मुश्किल है इसका मतलब ये नहीं है कि उसको करना नहीं है। यूपीएससी शुरू में किसी के समझ में नहीं आती है, लेकिन जिसके समझ में आ जाती है ना वो सीधा आईएएस आईपीएस ही बनता है, चपरासी नहीं बनता, Relway का ड्राइवर नहीं बनता, ग्रुप डी की नौकरी नहीं करता है। समझने समझने की बात होती है। मैं आपको एक्स मानकर ये सवाल क्यों नहीं करवा रहा? सोचो जब मैं इसका शॉर्ट ट्रिक बता सकता हूं तो क्या मैं इसका बेसिक नहीं बता सकता हूं? लेकिन सारे चैनल जब बेसिक करवा ही रहे हैं तो मैं फिर वो क्यों करवाऊं? मैं वो अप्रोच दूंगा ना आपको जिससे आप मेंस के सवालों को सेकंडों में बना पाओगे, और वो हमारा ये तरीका होगा। मैंने कल आपको क्या सिखाया था? कल के दिन ऐसा हो सकता है अठारह लोगों का ग्रुप का औसत इतना है, छह लोगों का इतना है, टोटल इतना आ जाए, बताओ छह कितने होंगे। कल की पूरी की पूरी वीडियो में यही चीज मैंने आपको सिखाई थी। बोलोगे सर एक की कमी अठारह पर यानी माइनस अठारह, अगर यहाँ माइनस अठारह है तो यहाँ प्लस अठारह, ये अठारह कितने लोगों में बटेगा? छह में, यानी हर व्यक्ति में तीन बढ़ जाएगा। तो साढ़े अड़तीस था उसमें तीन जोड़ दो, साढ़े इकतालीस आंसर हो गया, बात खत्म यहाँ पे। ठीक है, चलो यहां चाहो तो डेटा का भी रेशियो ले सकते हो, बहुत शानदार, डेटा का भी रेशियो ले सकते हो। आ जाओ अगला सवाल देखो। अगला सवाल क्या कहा गया? कहा गया है कि 12 आर्टिकल का औसत वजन 18 किलो है। एक नया व्यक्ति आ जाता है जिसके कारण औसत हमारा क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है 500 ग्राम से। बताओ नए वाले आर्टिकल का औसत वजन कितना होगा। अब ये एमटीएस का बढ़िया सवाल आपको एकदम बउआ सवाल लगेगा, बढ़िया सवाल आपको क्या लगेगा, बउआ सवाल लगेगा। ठीक है, बिल्कुल जीरो टू हीरो आप बन चुके हैं। तो बोलेंगे सर देखिए हमेशा नया वाला औसत बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या फिर डिक्रीज इनटू कितना हो जाएगा, तो फाइनल मेंबर हो जाएगा। ठीक है, सवाल में बोलेंगे भैया देखो बात ऐसी है, बारह वस्तुओं का औसत कितना है, अठारह है, यानी पुराना औसत कितना है तो अठारह किलो है, तो ओ की वैल्यू कितनी आ गई, तो अठारह आ गई। उसके बाद यहां पर क्या हो गया, एवरेज कम हुआ कि बढ़ गया, तो बोलोगे सर पाँच सौ ग्राम से औसत कम हो गया है, पाँच सौ ग्राम से औसत हमारा कम हो गया है यानी डिक्रीज हुई है, कितने की, पाँच सौ ग्राम की, तो जीरो पॉइंट फाइव, पाँच सौ ग्राम को केजी में लिखेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। और उसके बाद बात करेंगे फाइनल मेंबर कितने लोग थे, तो बारह आर्टिकल था, एक यहां पर नया आर्टिकल आया है, यानी अब कितने आर्टिकल हो गए हैं मार्केट में, तो तेरह आर्टिकल हो गए हैं। ठीक है, तो तेरह का हमें आधा करना है, तेरह का आधा साढ़े छह होता है और अठारह में से साढ़े छह घटा दोगे तो साढ़े ग्यारह आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए फॉर, ठीक है, आओ कभी हवेली पे इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो बहुत शानदार, बहुत शानदार, पानी में आग लगा देंगे आप लोग तो। आ जाइए अगला सवाल देखिए, आ जाओ आ जाओ, अगला सवाल देखो। चलो बीस स्टूडेंट का औसत वजन सोलह साल है, दो टीचर जो हैं उनको इंक्लूड कर दिया जाता है, तो औसत हमारा अठारह साल बन जाता है सभी मेंबर का। तो बताओ यहां पर जो दो टीचर आए हैं उनका औसत कितना होगा? एकदम वही जो मैंने आपको पीछे करवाया, एकदम वही, जल्दी से बता दो, डिटेल बताओ, डिटेल है।
अच्छा, पोस्ट डिटेल बताओ, आज कौन सा पोस्ट डिटेल जानने की इच्छा है? कल बताऊंगा अगली वीडियो में। चलो आ जाओ, सवाल देखो। बोला गया सर 20 स्टूडेंट का औसत वजन कितना है, तो 16 साल है। दो टीचर आए, उनको शामिल कर लिया गया और अब औसत हमारा हो गया 18 साल का। तो बताएंगे दो टीचर का औसत वजन कितना है, तो बोलेंगे सर देखिए नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या decrease into final member, increase या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर, हमेशा अपने जीवन में ध्यान रखेंगे ये बात, नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। जो नए टीचर्स आए हैं उनका औसत बराबर पुराने वाले का औसत कितना है, तो बोलोगे सर 16 साल है। पुराने वाले का औसत कितना है, तो बोलोगे 16 साल है। जितने भी दोस्त वीडियो के बीच में ज्वाइन हुए हैं उनसे हमारी विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो का पहला पार्ट भी जरूर देख ले, जो मैंने कल करवाया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है पूरी प्लेलिस्ट की, और साथ में ये दूसरे पार्ट को भी शुरू से देखें ताकि आपको और धाकड़ मजा आए और समझ में आए। तो इंक्रीज या डिक्रीज का वैल्यू कितना हो गया, औसत 16 साल था, अब औसत 18 साल है, यानी हमारा बढ़त हो गया तो दो का हो गया। और फाइनल मेंबर की बात करते हैं, बच्चे पहले कितने थे 20, दो टीचर के आ जाने के कारण बच्चे कितने हो गए, तो हो गए 22 यहां पर, तो इसको 22 करेंगे। अब ये बात ध्यान रखो, ये ऑलरेडी औसत है और औसत में औसत को ही जोड़ा जाता है। ये कितने लोगों का है यहां पर, ये दो लोगों का है, ये दो टीचर के आने के कारण है, यानी इसको दो से भाग कर दो, दो से भाग करोगे तो 22 और 16 कितना हो जाएगा, 38 आ जाएगा। 38 is the correct answer हो जाएगा, option number D for Devsena. ठीक है, हम बोलेंगे सर यहां पर इतने का बढ़त तो है। देखो क्या होता है, आप ऐसे समझो, इस कमरे में आज के समय में हर किसी के पास दस दस रुपए हैं, ठीक है, और अचानक से मोदी जी आते हैं और फंड दे देते हैं। जैसे आप ऐसे समझो कि मानो हर किसी के अकाउंट में भारत में दस दस रुपए हैं, ठीक है, और आते हैं मोदी जी, जैसा कि उन्होंने वादा किया था कि काले धन वापस लेकर आएंगे, वापस लेकर आएंगे, वो मान लो हमारे पास एक हजार जनसंख्या है, हमारे भारत में सिर्फ एक हजार जनसंख्या है, और वो दो हजार रुपए जो है खाते में डलवा देते हैं, तो प्रत्येक व्यक्ति पर कितने का इंक्रीज आएगा, तो बोलोगे टोटल पैसा दो हजार आया, लोग थे एक हजार, यानी हर व्यक्ति को दो दो रुपए मिलेगा, हर व्यक्ति को दो दो रुपए मिलेगा। अगर वो दस हजार रुपए का फंड ऐलान करते हैं और उस दस हजार रुपए को पाने वाले हमारे गांव में या हमारे शहर में हजार लोग हैं, यानी हर किसी को दस दस रुपए मिलेगा। तो मैं वही यहां पर कह रहा हूं कि यहां पर दो लोगों के चलते 22 का इंक्रीज हो गया, यानी 44 का इंक्रीज, और ये 44 दो लोगों में बटेगा, दो लोगों में बटेगा। जैसे ये मोदी जी का फंड है और ये जनसंख्या है, तो उस फंड को टोटल जनसंख्या में बांट देंगे तो पता चलेगा एक व्यक्ति को कितना मिला, एक व्यक्ति को 22 मिला और 16 पहले से था, यानी अब उसके पास कितने रुपए हो जाएंगे, अड़तीस रुपए हो जाएंगे, और ये हमारा करेक्ट आंसर होगा।
ठीक है, आ जाओ अगला सवाल देखो। <clears throat> सेम तरीके से सवाल में हमसे कहा गया यहाँ पे, अगर आप इसको जो है डेटा वाले मेथड से करना चाहते हो तो आप डेटा वाले मेथड से भी कर सकते हो। आप बोलोगे सर देखो यहाँ पर हम क्या लिखते हैं, यहाँ पर डेटा लिखते हैं, यहाँ पर क्या लिखते हैं, औसत लिखते हैं। सवाल में हमसे कहा गया पहले कि 20 बच्चों का औसत कितना है, 16 साल है, तो बोलेंगे सर डेटा 20 था, औसत कितना था, 16 साल था। फिर उसके बाद दो टीचर को शामिल कर देते हैं, दो टीचर को शामिल कर देते हैं, यानी दो टीचर हमारे आए हैं और उनका औसत x हो गया, तो पूरे का औसत कितना हो गया, तो पूरे का औसत हमारा 18 हो गया। x की वैल्यू निकालनी है। डेटा मेथड बताया है कि नहीं बताया है बताओ, ठीक है बताया है ना, तो बस मेरे भाई बस काम खत्म। 18 से यहां पर 16 को कंपेयर करो, कितने की कमी है, दो की कमी। देखो इसको इसके साथ तुलना करो, 18 को क्या मान लो, औसत मान लो, 18 से 16 की तुलना करो दो, यानी दो की कमी, दो की कमी 20 लोगों पर, यानी कितना हो जाएगा माइनस फोर्टी। अगर तराजू के एक साइड माइनस फोर्टी तो दूसरे साइड कितना हो जाएगा, तो बोलोगे प्लस फोर्टी। ये 40 को कितने लोगों में बांटोगे, जितना डेटा है, दो डेटा है तो दो लोगों में बांटो, यानी हर किसी में कितना आ जाएगा, तो 20 आ जाएगा। तो ये जो x होगा इसका वैल्यू कितना होगा, तो 18 जमा 20, यानी 18 जमा 20 कितना होता है, तो बोलोगे सर 38 होता है। इस तरीके से भी आप अड़तीस लेकर आ सकते हो। ये भी 38 का आंसर देगा, ये भी 38 का आंसर देगा, और दोनों के दोनों जबरदस्त तरीके से आपको सीख दे देंगे। आ जाइए अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आ जाओ। अगला सवाल क्या कहा है, अगले सवाल में कहा है कि छह वर्कर का औसत सैंतीस साल है, एक नए वर्कर को कंपनी में अपॉइंट करने के कारण औसत दो किलो घट जाता है या दो वर्ष घट जाता है। बताओ नए वाले वर्कर का यहां पर कितना होगा आंसर। सर प्लीज कैलकुलेशंस की ट्रिक जो है वो सिखा दो। चलो वीडियो के एंड में सिखा देंगे थोड़े मोड़े कैलकुलेशंस, ठीक है। और बताओ, सवाल में कहा गया भैया देखो छह वर्कर हैं जिनका औसत सैंतीस साल है, एक नए वर्कर को आप अपॉइंट करते हैं तो औसत हमारा दो साल से घट जाता है, यानी हमेशा नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस क्या होगा, इंक्रीज या डिक्रीज इनटू फाइनल मेंबर। बोलोगे तो नए वाले का औसत बराबर पुराने वाले का औसत कितना है, तो बोला गया सर यहां पर बात करते हैं छह वर्कर का औसत सैंतीस साल था, छह वर्कर का औसत सैंतीस साल था, यानी पुराना औसत सैंतीस था, प्लस यहां पर सैंतीस के कारण डिक्रीज कितने का हो गया, दो सालों का, तो डिक्रीज के जगह पर माइनस दो लिखेंगे। और फाइनल मेंबर क्या हो गए, क्या हमें कोई छोड़कर गया है, हमें ज्वाइन किया है, तो पहले छह वर्कर थे, एक नया वर्कर आ गया, यानी फाइनल में कितने लोग हो गए, तो सात हो गए। तो सैंतीस में से चौदह घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, सैंतीस में से चौदह घटा देंगे तो हमारा हो जाएगा twenty three is the correct answer, यानी option number D for Devsena जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा भाई।
क्या बात है। अब थोड़ा एक बढ़िया लेवल का सवाल कर लो जरा, ठीक है, और बढ़िया लेवल का सवाल कर लो जरा एक बार। देखो यहाँ पे सवाल में क्या बोला है, बढ़िया तरीके से देखो। बोला गया कि सर देखिए बात ऐसा है, 40 बच्चों का औसत वजन 18 साल है, जब 20 नए बच्चे एडमिट हो जाते हैं उस क्लास में तो एवरेज बच्चा जो है यहाँ पर औसत वजन हमारा कितना बढ़ जा रहा है, 6 महीने बढ़ जा रहा है। तो average age of newly admitted student is, बड़ा प्यारा सवाल। बोला गया 40 बच्चों का औसत वजन 18 साल है, तो क्या बोलेंगे, नए वाले का वजन बराबर पुराने वाले का वजन प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इनटू क्या हो जाएगा, फाइनल मेंबर। हमेशा मेरे कंसेप्ट को याद रखना, कंसेप्ट जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा, ठीक है। कंसेप्ट अगर मेरा पसंद आ रहा है आपको तो वीडियो को तुरंत लाइक करिए और शेयर करिए। यहाँ पे क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर देखो बात ऐसा है, 40 बच्चों का औसत वजन 18 साल है, यानी नया वाला का मेंबर बराबर पुराना औसत कितना है, तो पुराना औसत हमारा 18 साल है, प्लस इंक्रीज या डिक्रीज। तो जब 20 नए बच्चे एडमिट होते हैं उस क्लास में तो औसत वजन जो है वो बढ़ जाता है 6 महीनों से। याद रखो ये 18 साल है, ये क्या है, 18 साल है, प्लस इंक्रीज कितने का हो गया, तो 6 महीने का हो गया है। और कितने लोगों पे, फाइनल मेंबर कितने हैं, तो बोलोगे सर 40 बच्चे थे, ठीक, और 20 नए स्टूडेंट आ गए, यानी अब हमारे पास कुल मिलाकर 60 लोग हो गए, तो यहां पर लिखोगे 60। और ये जो भी इंक्रीज या डिक्रीज आया है ये बटेगा कितने लोगों में, तो नए लोगों में, यानी 20 नए स्टूडेंट में। तो यहां पर 20 से हमें क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा। 20 से काटोगे यहां पर 3 बार में, तो बोलोगे सर 18 साल और यहाँ छह इंटू तीन अट्ठारह महीने। 18 महीने को क्या लिखा जा सकता है मेरे भाई, तो 18 महीने को आप एक साल 6 महीने लिख सकते हो। उस एक साल को इसको दे दो तो बोलोगे sir 19 years 6 month is the correct answer, ये हमारा आंसर हो जाएगा। बात खत्म, एक लाइन में आंसर मारोगे, option number B for Baahubali is the correct answer, ठीक है, बी फॉर बाहुबली। चलो आ जाओ, आंसर आ गया, बहुत अच्छे। अगला सवाल देखो, सीएचएसएल 5 जुलाई में पूछा गया सवाल है 2019 का। कहा गया है कि 4 भाइयों का औसत वजन 14 साल है, उनके पिता को भी इंक्लूड कर देते हैं तो औसत 4 साल से बढ़ जाता है। बताओ पिता का औसत वजन कितना होगा, बताओ पिता का औसत वजन कितना होगा, जल्दी से आंसर बताओ मेरे भाई, सेकंडों सेकंडों का आंसर है, बताओ जल्दी से आंसर बता दीजिए। सीएचएसएल 5 जुलाई 2019 का, इस बार के सीएचएसएल में यह सवाल आ रहा है, और अगर सवाल आ रहा है तो छोड़ना नहीं है। एक स्टूडेंट पूछते हैं सर रिवीजन कैसे करें। देखो यार, रिवीजन का बड़ा सिंपल सा फंडामेंटल है, इस बात को समझो।
ठीक है, क्या होता है कि जब कोई भी चीज़ हम पढ़ रहे होते हैं ना तो हमारे मन में सौ ख्याल आ रहे होते हैं। जैसे मानो कि थोड़ा सा जो है इंसान की भूख जो होती है ना वो कभी कम नहीं होती है। आज आप कोई चीज़ पढ़ रहे हो, फिर आपकी इच्छा होती है थोड़ा हम और करें, फिर थोड़ा हम और करें, फिर थोड़ा हम और करें, और ये करते करते और के चक्कर में आप पचास वीडियो भी देख लेते हो, चालीस किताब भी लगा लेते हो, और पता चलता है कि अभी भी आपका टॉपिक कंप्लीट नहीं है। और प्रॉब्लम कब आती है? प्रॉब्लम तब आती है मेरे भाई जब आपका पेपर आता है, ठीक है, और पेपर आने के बाद आप अपने ही सोर्सेस को रिवाइज नहीं कर पाते हैं, आपने जहां से पढ़ा था आप वो रिवाइज नहीं कर पाते हैं। इसलिए हमेशा इस बात को ध्यान रखो, बहुत लिमिटेड चीजें पढ़ा करो, ठीक है। पहले उसको चार बार, पांच बार, दस बार रिवाइज कर लो, उनको पक्का कर लो, और फिर उसके बाद जो है तब दूसरी चीज पे हाथ लगाओ। जैसे अगर मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाऊं तो आप ऐसे समझो कि कैलकुलेशन की वीडियो हो गई। अब कैलकुलेशन की वीडियो के साथ ही आप देख लो, शुरू में आपको बहुत भूख होती है कि यार मुझे अपने कैलकुलेशन को स्ट्रॉन्ग करना है, बैंकिंग वाले बच्चों की तरह करना है, और फिर क्या होता है कि आप पचास कैलकुलेशंस की वीडियोस यूट्यूब से देख लेते हो, दो तीन किताब भी मंगा लेते हो वैदिक मैथ की और कहाँ कहाँ की, और आप उससे भी पूरा का पूरा कैलकुलेशन कर रहे होते हो। फिर क्या होता है कि यार कैलकुलेशन तो पूरा का पूरा देख लिया, लेकिन कभी उसके ऊपर सवाल नहीं लगाए, उनको रिवाइज नहीं किए। फिर धीरे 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 वो जो कैलकुलेशन है वो आपके दिमाग से गायब होते जाती है, और आपने एक पल में यहां तक सीख लिया था और एक पल में आप यहां पर पहुंच जाते हो। इसलिए हमेशा इस बात को ध्यान रखना, जो भी चीज जहां से भी पढ़ते हो उसको मल्टीपल रिवीजन का समय दो, ज्यादा से ज्यादा रिवाइज किया करो ताकि फायदा हो सके। जीके को एक बार पढ़ते हो, बहुत अच्छा पढ़ते हो, ज्योग्राफी में अगर एंटर हो गए तो पूरी ज्योग्राफी खंगाल डालोगे, लेकिन प्रॉब्लम कहां पर आती है? प्रॉब्लम वहां पर आती है मेरे भाई जब आप ज्योग्राफी को पूरा पढ़ तो लेते हैं लेकिन एक महीने के बाद पूरी ज्योग्राफी गायब है। क्यों? क्योंकि आपने रिवाइज ही नहीं किया। आप महीने में एक बार तसल्ली से बैठिए। जैसे अगर मान लीजिए कि आपका कोई बिजनेस है, तो बिजनेस है जैसे मानो दुकान है, अब दुकान चलाते हो तो ऐसा तो है नहीं कि गले में जितना रुपया आता है जेब में रखते हो लेके चले जाते हो, हिसाब तो करते हो शाम में आया कितना गया कितना। उसी तरीके से महीने के अंतिम में भी हमें हिसाब करना पड़ता है कि हमने क्या क्या पढ़ा, हम उसको रिवाइज करें, हम उसको प्रॉपर तरीके से उसके नोट्स बना लें। जो पढ़े हो उसी को रिवाइज करो, बहुत आगे बढ़ जाओगे, ठीक है। आ जाओ सवाल में देखो, यहाँ पर बोला गया चार भाइयों का औसत वजन चौदह साल है, तो बोलेंगे सर नया वाला बराबर पुराना वाला प्लस इंक्रीज या डिक्रीज इंटू कितना हो जाएगा, इंक्रीज या डिक्रीज इंटू फाइनल मेंबर हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ पर। तो बोलेंगे हाँ सर, नए वाले की वैल्यू नहीं पता है तो नए वाले की वैल्यू इतना रखो। बोला गया चार भाइयों का औसत वजन चौदह साल है, पुराने वाले का औसत वजन चौदह होगा। पिता को इंक्लूड करने के कारण औसत चार से बढ़ जाता है, यानी चार से बढ़त हो गया। फाइनल मेंबर कितने हैं? पहले चार भाई थे, अब एक पिता, यानी पांच लोग हो गए। पांच हो के बीस, थर्टी फोर जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा option number B for Baahubali. बहुत अच्छे, आ जाइए सीएचएसएल का अगला सवाल देखिए, बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है, और ये सवाल को देखो आपको घुमा के ना रख दिया तो फिर आप कहना है यहाँ पे। बहुत ही प्यारा सवाल है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा सवाल है, बता दो।
एक ये सवाल है और एक ये सीजीएल का सात मार्च का सवाल है, दोनों के दोनों सेम कंसेप्ट पर हैं, सेम तरह के सवाल हैं, मजा आ जाएगा आपको। आंसर बता दो। सवाल में कहा गया था average age of 15 person is 32 year, 15 लोगों का औसत वजन 32 साल है। दो नए लोग जोड़ दिए जाते हैं ग्रुप में जिनके कारण औसत हमारा तीन सालों से बढ़ जाता है। कहा गया है जो नए लोग हैं ना उनके एज का जो अंतर है, जो डिफरेंस है वो कितना है, तो सात साल है। उनके एज का जो अंतर है वो कितना है, सात साल है। बोला गया है बताओ यंगर वाले का जो एज होगा वो कितना होगा, the younger among the new person वाले कितना होगा। यानी यहाँ पर कितने लोग आए हैं, दो लोग आए हैं, और दो लोगों का हमें क्या पता है, औसत पता है। आप ऐसे समझो, आप इसको डेटा वाले मेथड से करो कि डेटा वाले मेथड से करोगे शायद आसानी से समझ पाओगे कि ये आपका डेटा हो गया और ये आपका एवरेज हो गया। ठीक है, आपको मैं डेटा वाले मेथड से बताता हूं। सवाल में कहा गया कि 15 लोगों का औसत कितना है, तो बोलोगे सर 15 लोगों का औसत 32 साल है। यानी आप डेटा के स्थान पर कितना लिखोगे, तो डेटा के स्थान पर 15 लिखोगे और उनका औसत कितना है, तो 32 साल है। फिर उसके बाद कहा गया कि दो व्यक्ति हैं जिनको ग्रुप में जोड़ दिया जाता है और औसत हमारा तीन साल से बढ़ जाता है। यानी ये जो दो लोग आए हैं ना ग्रुप में, इनका औसत का कुछ था पता नहीं है, मानो इनका औसत एक्स है। पंद्रह लोगों का औसत इतना, दो लोगों का औसत इतना, और इनके आने के कारण टोटल सत्रह लोगों का औसत जो है वो तीन से बढ़ जाता है, यानी बत्तीस में तीन को जोड़ देना है, यानी कितना हो जाता है, पैंतीस हो जाता है। सबसे पहले सवाल को देख के ये लिखना सीखिए आप कि पंद्रह लोगों का औसत इतना है, दो लोगों का औसत इतना है, और ये दो लोगों के आ जाने के कारण हमारा औसत जो है वो तीन से बढ़ जाता है, यानी पैंतीस हो जाता है। ठीक, तो सबसे पहली बात यहां पर x की वैल्यू को निकालेंगे। X की वैल्यू को निकालने के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, डेविएशन मेथड का इस्तेमाल करेंगे जो हमने आपको सिखाया है। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पर कमी कितने की है, तो 35 से 32 कितने की कमी है, तो तीन की कमी है। अगर यहां का हर बंदा तीन रुपया कम लेकर बैठा है, जैसे मान लो कि कोई क्लब है, उस क्लब में एंट्री करने के लिए पैंतीस रुपए चाहिए और इन लोगों के पास बत्तीस रुपए हैं, यानी हर बंदे के पास तीन रुपए कम है ना। अगर हर बंदे के पास तीन रुपए कम है तो पंद्रह लोगों पर कितने की कमी आएगी, तो बोलोगे सर पैंतालीस रुपए की कमी आएगी, यानी माइनस तीन इंटू पंद्रह, तो बोलोगे सर माइनस पैंतालीस। अब अगर माइनस पैंतालीस इनके कारण है तो औसत का मतलब क्या होता है, बराबर होना, बराबर होना, यानी अगर यहां माइनस पैंतालीस है तो यहां कितना आ जाएगा, प्लस पैंतालीस आ जाएगा। ठीक है, अब जिस तरीके से ये 45 को हम 15 के साथ भाग करते थे तो हमें तीन निकलता था, उसी तरीके से इस 45 को दो के साथ भाग करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये 45 ज्यादा लेकर आना है, लेकिन दो व्यक्तियों को, यानी प्रत्येक व्यक्ति कितना लेकर आएगा, तो पैंतालीस बटे दो, पैंतालीस बटे दो का मतलब साढ़े बाईस, हर व्यक्ति साढ़े बाईस लेकर आएगा। तो x का जो मान होगा वो कितना होगा, x का मान पैंतीस रुपया तो लाना ही लाना है, साथ में साढ़े बाईस रुपए और लेकर आना है। यानी यहां पर x का मान अगर हम बात करें तो हम यहां पर साफ तौर पर यह बोल देंगे <clears throat> ठीक है, हम यहाँ पर साफ तौर पर ये बोल देंगे पांच दो सात तीन दो पांच साढ़े संतावन रुपए, यानी जो दो नए लोग आए थे उनका औसत कितना था, तो उनका औसत साढ़े संतावन रुपए था। जो दो नए लोग आए थे हमारे पास उनके पास औसतन कितना था, साढ़े संतावन। अगर हमसे ये पूछता जो दो नए लोग आए थे उनका औसत कितना था, तो तुरंत यहां से आंसर बता देते साढ़े संतावन। ठीक, लेकिन सवाल में हमसे कुछ और पूछा है, तो अब अगर सवाल में हमसे कुछ और पूछा है तो बोला गया है कि उस दो नए लोगों में, ठीक है, उनके एज का डिफरेंस सात साल है, यानी हो सकता है एक व्यक्ति जो होगा वो बड़ा होगा और एक व्यक्ति छोटा होगा, यानी प्रत्येक व्यक्ति का औसत साढ़े संतावन है, तो दोनों का जो सम होगा वो कितना होगा, साढ़े संतावन का दो गुना। ठीक है, आप ऐसे समझो, आप ऐसे समझो कि हर व्यक्ति के पास इतना रुपए है तो दोनों के पास कितना होगा, तो इसके पास भी साढ़े संतावन, इसके पास भी साढ़े संतावन, यानी एक तरीके से जो टोटल सम आएगा वो कितना आएगा, तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा। पचास का दो गुना सौ, साढ़े सात का दो गुना पंद्रह, यानी दोनों के पास जो है एक सौ पंद्रह होगा, और दोनों का जो अंतर है वो कितने का है, बी माइनस जी जो है वो कितने का है, तो बोलोगे सर वो हमारा सात है। जब भी ऐसा कंसेप्ट हमारा यहां पर आए कि a प्लस बी की वैल्यू दी हो और a माइनस बी की वैल्यू दी हो, a की वैल्यू पूछेगा बड़े वाले की तो दोनों को जोड़कर आधा कर देंगे, और छोटे वाले की यानी माइनस वाले की वैल्यू पूछेगा दोनों को घटाकर आधा कर देंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो सवाल में हमसे बोला गया यंगर वाले का वैल्यू बताना है, यानी छोटे वाले का बताना है। मैंने कहा था ना एक बिग है और एक स्मॉल है, यहां पर ऐसे समझो एक बिग है और एक स्मॉल है, तो यहां पर यंगर वाले का यानी छोटे वाले की वैल्यू बतानी है, एस की वैल्यू बतानी है, दोनों को घटाकर आधा कर दो। एक सौ पंद्रह में से सात चला जाएगा एक सौ आठ, और एक सौ आठ का आधा कितना होगा, तो एक सौ आठ का आधा चौवन होगा, चौवन जो आएगा वो करेक्ट आंसर आएगा। दोबारा से हम आपको समझा देते हैं हमने क्या किया। हमने यहां पर किया कि पंद्रह लोगों का औसत इतना है, दो लोगों का औसत हमने x माना, टोटल औसत हमारा हो गया पैंतीस, तीन की कमी है पंद्रह पर यानी मानी पैंतालीस, तो यहां पर प्लस पैंतालीस, ये प्लस पैंतालीस दो लोगों के कारण आएगा, यानी हर व्यक्ति पर कितना, तो साढ़े बाईस रुपए ज्यादा, यानी साढ़े बाईस ज्यादा, यानी x का मान कितना होगा, तो पैंतीस में साढ़े बाईस जोड़ देंगे साढ़े संतावन। यहां तक तो हम औसत निकालना सीखते थे और इतना हमने सीखा, ठीक है। अब हम कह रहे हैं कि अगर हर व्यक्ति के पास साढ़े संतावन है तो यहां दो लोग थे तो दोनों के पास कितना होगा, तो एक सौ पंद्रह, और दोनों का अंतर है सात का, एस की वैल्यू निकालनी है, क्या करेंगे, घटा के आधा कर देंगे, ठीक है। चलो आ जाओ, तो ये सीएचएसएल का सवाल था। अब एक सीजीएल का सवाल देख लो, यहाँ पे <clears throat> सीजीएल का सवाल देख लो, सेम तरीके से कहा गया है एवरेज स्कोर किसी क्रिकेटर का बीस मैचेस में बावन रन है, उसके हाईएस्ट स्कोर उसके लोएस्ट स्कोर से एक सौ बीस ज्यादा है। बोला गया ना अगर ये दो इनिंग को एक्सक्लूड कर दे, चलो इसको मैं अगले क्लास में कराऊंगा, एक्सक्लूजन का क्वेश्चन है, इसको मैं अगले क्लास में कराऊंगा जब मैं एक्सक्लूजन पढ़ाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही।
ठीक है, इसको मैं अगले क्लास में कराऊंगा। तो मुझे लगा कि यहाँ पर जो है आपको काफी ज्यादा मजा आया आज के सेशन में, बहुत कुछ आपने सीखा। अब कल की क्लास में आप तैयार रहेंगे एवरेज के एक्सक्लूजन वाले कंसेप्ट को सीखने में। फिर उसके बाद हम टीसीएस के सभी क्वेश्चंस को आपको करवाएंगे जो कि आपको ज्यादा फायदा महसूस कराएंगे। और भी बहुत ऐसे कंसेप्ट होंगे छोटे मोटे जो आप सीखेंगे जिससे आपको काफी आपका लेवल इंक्रीज होगा, ठीक है, और डे बाय डे जो है आप अपने लेवल को बढ़ाते चलेंगे। इसी के साथ अगर हम बात करें यहाँ पर, तो अगर आप कंप्लीट मैथ स्पेशल बैच लेना चाहते हैं और आप अपने सीजीएल के लिए लेकर काफी डेडिकेटेड हैं, सीएचएसएल को लेकर काफी डेडिकेटेड हैं, थोड़ा मोड़ा अगर आपका अच्छा लेवल है तो आप यहाँ पर मेरा मैथ का स्पेशल बैच ले सकते हैं, मैथ्स रिकॉर्डेड बैच। इसमें मैंने कंप्लीट अरिथमेटिक पढ़ा रखा है, कंप्लीट एडवांस पढ़ा रखा है। इसके अलावा इस बैच में आपको क्या क्या मिलती हैं, तो जैसे मानो एक स्टूडेंट अगर तैयारी करता है तो क्या क्या होता है, किताब खरीदता है, पाँच सौ रुपये छः सौ रुपये की एक किताब आती है। फिर उसके बाद वो किताब को लगाने जाता है तो सोचता है यार इसमें तो सारे कंसेप्ट जो हैं वो तो हैं लेकिन बेस्ट नहीं है, सॉल्यूशन इसका बढ़िया कहाँ मिलेगा। फिर वो एक साल दो साल पूरा का पूरा भटक रहा होता है, उसको बढ़िया सॉल्यूशन नहीं मिलता। ठीक, अगर मान लो फिर सॉल्यूशन मिल जाते हैं तो वो हमारा समय को काफी ज्यादा बढ़ाता है, तब तक पेपर हमारा निकल गया होता है। तो आपको वन स्टॉप सॉल्यूशन मैंने देने की कोशिश की है मैथ स्पेशल वीओडी में। यहाँ पर हम आपको पूरा का पूरा वीडियो दे रहे हैं, 250 प्लस घंटे का कोर्स है। 250 घंटे में आपको पूरा अरिथमेटिक, पूरा एडवांस कंप्लीट मैंने आपको पढ़ाया और अभी भी ये चल रहा है और एक्टिव है अभी, ठीक है, अभी भी इसमें मेंसुरेशन मैं लाइव करवा रहा हूँ। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसकी वैलिडिटी जो है वो लाइफ टाइम है, मतलब सिर्फ एक एग्जाम के लिए नहीं, अनेक एग्जाम के लिए जो है आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको किताब मार्केट से खरीदने की जरूरत नहीं है, छह सौ रुपए की आप किताब खरीदोगे और पूरी की पूरी सबसे बेस्ट शीट अपडेटेड मटेरियल आपको मिलेगा। कहां से मिलेगा तो आपको इसके लिए एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, डाउनलोड आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन, ये हमारा एप्लीकेशन है। इसके अलावा कोई भी अलग समस्या आएगी तो आप ये दो दिए गए नंबर पर भी फोन करके बात कर सकते हो, ठीक है। ये तो जैसे हमारा मैथ का बैच हो गया, इसी तरीके से हमारा कॉम्बो में नया बैच लॉन्च हुआ है। जितने बच्चे हैं जो एकदम फ्रेशर हैं, बिगनर हैं और जो नए सिरे से पढ़ाई करना चाहते हैं कि सर हमारा टारगेट इस बार का सीजीएल नहीं है, हमारा टारगेट अगली बार का है, हमें तसल्ली से लाइव पढ़ना है, तो वो ये बैच ले सकते हैं जो 20 दिसंबर को स्टार्ट हुआ था। अगर मेरा मैथ का स्पेशल लेना है तो चैंपियंस 2.0 लेना, वो लाइव बैच है। और अगर तीनों सब्जेक्ट का लेना है तो आप यहाँ पर कॉम्बो ले लोगे, तीनों में आपको ज्यादा फायदा है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कॉम्बो लो, ठीक है, ताकि आपका कंप्लीट रीजनिंग भी हो सके, इंग्लिश भी हो सके, मैथ भी हो सके। अलग अलग लोगे तो नौ नौ सौ रुपये, सत्ताईस सौ रुपये की फीस है, इकट्ठा लोगे तो इक्कीस सौ रुपये में आपको मिल जाएगा। अब बोलोगे सर फीस वीस क्यों रखते हो, यूट्यूब पर तो पढ़ाते ही हो। भाई यूट्यूब पर पढ़ाते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एप्लीकेशन पर आपको और अपडेटेड कंटेंट मिलता है, शीट्स मिलती हैं और उन्हीं चीजों का खर्चा होता है यहाँ पर। ये अगर बात करूं तो रीजनिंग गुरु अपनी पूरी की पूरी किताब की पीडीएफ देते हैं। आप सोचो एक किताब को छपवाने में पाँच सौ रुपए लगे हैं और इनका पूरा का पूरा बुक का पीडीएफ आता है, हमारी पूरी बुक का पीडीएफ आता है, सर की पूरी बुक का पीडीएफ आता है, तीन तीन सौ घंटे चार चार सौ घंटे का कोर्स होता है। अगर एक रुपया भी अगर एक घंटे का जोड़ लो अपने हिसाब से तो चार सौ रुपए के वो हो गए।
और इतने कम फीस में लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको सब कुछ सिखाया जाता है। तो आप यहाँ पर इस तरीके से सेम इंक्वायरी नंबर होगा हमारा, सेम यहाँ पर इंक्वायरी नंबर से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके और इस तरीके से ले सकते हो बैचेस को, ठीक है। और इंक्वायरी होगा तो वही दो नंबर पर संपर्क कर लोगे। इसके अलावा समझना, पीडीएफ जो है वो मैं आपको दोनों टेलीग्राम पर डाल देता हूं, ठीक है, ताकि आपके लिए सबसे ज्यादा सहूलियत हो। रैंकर्स गुरुकुल टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना सभी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जिनको सभी सब्जेक्ट पढ़ना है, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, एवरीथिंग, सभी का जो लिंक है हमारे रैंकर्स गुरुकुल के टेलीग्राम पर आता है, तो आप इसको जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। और Maths by Aditya Ranjan पे मैं मैथ्स के क्लासेस के जो हो गए आपको पीडीएफ डाल दिया, और इसके अलावा जो नोटिस नोट, नोटिस हो गए, नोटिफिकेशंस हो गए, पेपर के रिजल्ट हो गए, वो सभी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। तो आप दोनों टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया करो। क्यों सब्सक्राइब किया करो? ताकि क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाए। कल कौन सी क्लास है, आधे घंटे पहले यूट्यूब आके टिक टिक करके घंटे बजा के चला जाए, भैया देखो आ जाओ जल्दी से, क्लास स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो ध्यान रखा करो छोटी छोटी बातों का। बाकी मिलेंगे कल की क्लास में जबरदस्त तरीके से, भौकाल मचाएंगे कल बढ़िया। साढ़े आठ बजे लाइव रहना सभी, और वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसे लगी, क्या नए चेंजेस आपको चाहिए, कुछ और जो है आपकी डिमांड है तो वो भी पूरी की जाएगी, कुछ आपका क्वेरी है तो वो मुझसे डिस्कस करिए आप, मैं आप सभी के कमेंट पढ़ूंगा भाई, ठीक है। चलो ऑल द बेस्ट, ध्यान रखें अपना, खुश रहें, मस्त रहें, love you all, take care, all the best.